नमस्कार, welcome to Vedap. Vedap के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। तो इससे पिछली क्लास में हमने ज्योमेट्री में एंगल और लाइन के बारे में कुछ थो, थोड़ा बहुत सीखा था, उसके कॉन्सेप्ट जो थे बेसिक, फिर साइन और कोसाइन रूल, और हम बात कर रहे थे Triangle की। तो Triangle में हमने आपको कुछ नॉमेनक्लेचर बताया था, जैसे altitude, median, centroid, incenter, orthocentre, circumcentre, right. तो अभी इसमें और सारी बातें जानने बाकी हैं, इसमें अभी काफ़ी चर्चा करना है। लेकिन उससे पहले क्या है कि कुछ और बेसिक कॉन्सेप्ट हैं उनको सीख लें। जैसे हमारा Similarity हो गया, congruent triangle हो गया, इसके जाने बिना बहुत सारी चीज़ें हम इसमें क्या है ज्योमेट्री में हमको नहीं समझ में आएगा। जब तक हम Similarity नहीं समझेंगे Triangle की, और सारी बातें हम चर्चा नहीं कर सकते हैं। अभी हमको यह भी समझना है कि कोई isosceles triagnle होगा या right angle triagnle होगा तो उसमें सरकम सेंटर कहाँ पे होगा, आर्थो सेंटर कौन सा पॉइंट होगा, ठीक है, उसके उस Triangle के अंदर होगा या बाहर होगा। इसी प्रकार और काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो अगर हम बात करें तो अभी तक हमने कुछ दो तीन रूल सीखे हैं। या अगर हम थ्योरम की बात करें तो जैसे देखो, एक हमने बताया था कि जो बड़ी साइड होगी उसके सामने वाला एंगल बड़ा होगा, या कन्वर्स हो सकता है कि जो बड़ा एंगल होगा उसके सामने वाली साइड बड़ी होगी। तो वहीं से कंटिन्यू करते हैं। जैसे मान लेते हैं कि पीछे तो हमको याद नहीं है, तो चलो इसको अब यहाँ से हम करते हैं थ्योरम नाम देते हैं, ठीक है, कि बोल देते हैं कि मान लो थ्योरम वन, यहाँ से स्टार्ट कर दें। तो जैसे हमने बताया कि जो बड़ा वाला एंगल होगा उसके सामने वाली साइड क्या होगी, बड़ी होगी। तो एक और आप जान लीजिए कि अगर दो साइड्स बराबर हैं, यानी अगर ये साइड बराबर हैं तो इनके सा, सामने वाले एंगल भी बराबर होंगे। या रिवर्स बोल सकते हो कि अगर दो एंगल बराबर हैं तो इनके सामने की साइड भी बराबर होगी। जैसे मान लो यह Triangle हमारा ए बी सी है, अगर एंगल बी बराबर एंगल सी के है तो आप कह सकते हो कि साइड ए बी बराबर किसकी होगी, ए सी की। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको बिल्कुल आप कंठस्थ कर लीजिए। जैसे isosceles triagnle में क्या होता है कि दोनों सामने साइड की बराबर होती हैं, तो ये अगर दोनों साइड बराबर होंगी तो यह एंगल यह एंगल बराबर होगा। अब मान लो अगर यह एंगल भी बराबर हो गया, अगर यह साइड और यह साइड बराबर है तो इसके सामने का कौन सा एंगल थीटा है, तो इसके सामने का एंगल कौन सा हो जाएगा, यह भी थीटा हो जाएगा। आप ऐसा बोल सकते हो कि equilateral triagnle में सभी साइड्स बराबर होते हैं तो सभी एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं। क्लियर है? तो यही बहुत बहुत ही काम की चीज़ है। आगे बढ़ते हैं, दूसरी काम की चीज़ समझते हैं, फिर उसके बाद हम शुरू करेंगे कॉन्ग्रुएंसी और Similarity. देखो अगर कोई एक Triangle है ना, एंगल बाइसेक्टर की हमने बात कर लिया है, अगर कोई एक एंगल इस प्रकार से मान लो इस Triangle इसको वेब एक्सटेंड कर देते हैं, यह Triangle ए बी सी है, मान लो यह डी तक एक्सटेंड कर दिया, तो इसका इंटरनल बाइसेक्टर इस एंगल का, राइट, और कहाँ पे हो, इसी प्लेन पे हो, इसी लाइन को एक्सटेंड कर दिया गया। और इसका अगर external bisector, internal angle bisector, इनको इन दोनों को मिलाया जाए ना, ठीक है, इन दोनों को अगर मिलाया जाए तो जो यह एंगल बनता है ना वह इस एंगल का, अगर मान लो यह एंगल टू टू थीटा है तो यह कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। इसको मान लो ई। अब देखो मैं यही बात बोल रहा हूँ कि अलजेब्रा ज्योमेट्री में क्या है, जैसे यह बहुत छोटी सी चीज़ है, ये तो आप बिल्कुल निकाल सकते हो, अभी हम इसको प्रूव करके भी देख लेते हैं। लेकिन क्या है कि हमको बार बार इसको निकालना ना पड़े। अब ये छोटा से छोटी सी चीज़ है ना, तो इसको बिल्कुल आप याद कर लीजिए, एक थ्योरम की तरह से इसको एक रूल की तरह से याद कर लीजिए। तभी क्या होगा कि जब यह हम जब क्वेश्चन करेंगे, कोई बड़ा सा क्वेश्चन होगा तो उसमें एक छोटा सा इसका एप्लीकेशन होगा, समझ रहे हो। केवल विशेष इस पर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। अगर पूछ भी लिया तो प्री में अगर आप पूछ लेगा तो वो आप तुरंत कर दोगे, और अगर प्री में भी आ गया तो पता चला अगर आप इसको प्रूव करने लग जाओ तब भी आपका चालीस सेकंड पचास सेकंड जाएगा ना। अगर आपको याद होगा तो आपको पढ़ोगे भी नहीं, मतलब क्वेश्चन बस आपने पढ़ा कि तुरंत ऑप्शन आप पिक कर दोगे। क्लियर है? तो इस तरह से हम ज्योमेट्री में कम से कम कम से कम दस पंद्रह चीज़ें ऐसे देखेंगे जिनको मैं बोलूँगा कि आप मेमोराइज कर लो, जिनको आप प्रूव कर सकते हो, निकाल सकते हो, लेकिन एग्जाम में हमको याद होना चाहिए। जैसे इसका प्रूफ आप करना चाहते हो तो देख लो, प्रूफ देख लो। जैसे देखो यह एंगल अगर थीटा है, यह बी है, यह एंगल कितना हो जाएगा, यह सी होगा, राइट। तो आप कहोगे angle A C D, angle A C D यह कितना होगा, यह पूरा एंगल पूरा वन एटी होता है, यह पूरा एंगल कितना होगा, वन एटी होगा। और इस वन एटी में से इस सी वाले पार्ट को सब्ट्रैक्ट कर दो, one eighty minus C, angle C. और एक चीज़ बताइए, हमको थीटा और इसके बारे में जानकारी है। अगर हम बात करें इस एंगल की तो यह एंगल बाइसेक्टर है, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आधा, तो एक सौ अस्सी बटा इसका आधा कर दो तो कितना हो जाएगा, नब्बे माइनस में सी बाई टू हो जाएगा। अच्छा बताइए, यह एंगल जो होगा इसके एंगल यानी इस दोनों इंटरनल अपोजिट इंटरनल एंगल के सम के बराबर होगा, पिछली क्लास में सीखा था। तो आप कह सकते हो कि 90 माइनस सी बाई टू क्या होगा, या एंगल बी बाई टू, यह भी बी बाई टू होगा क्योंकि ये एंगल बाइसेक्टर है। तो angle B by two plus angle E, angle E की वैल्यू कितना है, थीटा के बराबर होगा। या एंगल ई को अभी ऐसा रहने दो, एंगल ई ही हमको समझ लो निकालना है, ये कितना हो गया, एंगल ई हो गया। क्लियर है? अब जरा इसको प्रूव कर लेते हैं। देखो यहाँ से कितना हो जाएगा, इधर से लेते आओ इसको, नब एंगल ई बराबर आप लिख सकते हो कितना, एंगल ई बराबर लिख सकते हो नाइन्टी माइनस में माइनस कॉमन ले लोगे तो कितना हो जाएगा, angle C plus angle B divide by two. Clear है? और अगर यहाँ से देखो ए बी सी में क्या एक रिलेशन होगा, आप कहोगे angle A plus angle B plus angle C बराबर कितना होगा, वन एटी डिग्री। क्यों? क्योंकि ट्रायंगल के इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, वन एटी डिग्री होता है। जरा दो से डिवाइड कर दो तो angle B plus angle C by two कर दोगे तो यह कितना मिल जाएगा, यह हो जाएगा आपको नाइन्टी माइनस में angle A by two. Clear है? इसी वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दो, यह आ गया नाइन्टी माइनस में एंगल ए बाई टू, ठीक है, सॉरी नाइन्टी माइनस नाइन, यह हो जाएगा आपका यह हो गया आपका 90 माइनस नाइन्टी ए बाई टू, तो 90 से 90 कट गया, कितना मिला ए बाई टू। तो ये, ये हमको प्रूफ हो गया कि जो एंगल ए हो गया, जो एंगल ई होगा, ठीक है, जो एंगल ई होगा वह क्या होगा, वह एंगल ए का हाफ होगा, आधा होगा। क्लियर है? इसको आप कई तरीके से प्रूव कर सकते हो, यह एक तरीका हो गया, ठीक है। अगर यह टू थीटा होगा तो यह थीटा होगा, तो यह हो गया थ्योरम दो। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। एक छोटी सी चीज़ मैं आपको रिवाइज करा दूं, पिछली क्लास में मैंने रिवाइज कराना नहीं समझा उचित, लेकिन फिर भी ठीक है, इसको आप रिवाइज करा, करा दिया जाए इसको, क्योंकि क्या है कि हमने इसको पढ़ लिया पहले से हाइट एंड डिस्टेंस में, कि देखो जब हमको पता था कि कुछ एंगल के टर्म्स हमने साइड रट लिए थे, याद किए थे। जैसे हमने बोला था कि अगर मान लो ये 90 डिग्री है right angle triagnle में, और एक अगर आपका 30 होता था तो ये क्या होता था, यह अगर एक होगा तो इसका यह दो गुना होता था, और यह कितना होगा, रूट थ्री होगा। इसी तरह मैंने आपको बताया था कि मान लो अगर यह 60 डिग्री हो तो यह 60 डिग्री होगा, तो देखो यहाँ पे यह 30 होगा तो यह 60 होगा ना, क्लियर है। तो 30 के सामने, 60 के सामने परपेंडिकुलर होगा तो यह रूट थ्री हो जाएगा, यह वन हो जाएगा बेस, और यह कितना हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा डायरेक्ट, इसको इसमें कोई परेशानी नहीं होगी। और अगर देखो अगर एक एंगल 45 हो गया तो अब आपको पता हो गया कि यह 90 डिग्री है तो यह भी कितना होगा, यह भी 45 होगा, तो यह isosceles triagnle हो गया, यानी दोनों साइड बराबर होंगी। अभी हमने प्रॉपर्टी सीखा कि अगर एंगल बराबर होंगे तो साइड्स बराबर होंगी, तो अगर यह वन होगा तो यह भी वन होगा, तो यह कितना होगा, रूट टू होगा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें तो मैंने पहले डिस्कस कर रखा है, ये बिल्कुल आपको याद होना चाहिए, इनकी रिक्वायरमेंट पड़ होगी, बार बार आएगी। हमको एरिया जब निकालना होगा ना तो डायरेक्ट हम Similarity वगैरह जब जहाँ पे यूज करेंगे तो ऐसे डायरेक्ट लिखेंगे, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपको याद होना चाहिए और आपका रिएक्शन टाइम तेज होना चाहिए, ऐसा नहीं कि अभी याद कर रहे हो, सोच रहे हो। अब आगे बढ़ते हैं और जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ज्योमेट्री का, सबसे जो बेस है जो हम, हम बोलते हैं, वह है Similarity और कॉन्ग्रुएंस triangle. आप यह जब तक Similarity और कॉन्ग्रुएंस आपको नहीं पता होगा तब तक हम लोग कि आप triangle के क्वेश्चन कर भी नहीं पाओगे। Triangle इवन क्या आपको हर जगह उसकी रिक्वायरमेंट होगी, चाहे आप क्वाड्रिलेटरल यूज करो चाहे सर्कल करो, तो उसको पूरे थ्रू आउट ज्योमेट्री में उसका यूज होता है। तो इसके बारे में हमने आपको पहले भी थोड़ा बहुत बताया है कि कॉन्ग्रुएंस क्या होता है और सिमिलर क्या होता है, ठीक है। फिर से चर्चा करते हैं उसके बारे में। तो पहला हम समझते हैं कि congruent triangle क्या होता है, ठीक है, congruent triangle. अच्छा, एक चीज़ आप ध्यान देना कि कहीं कहीं वर्ड ऐसे हैं कि जहाँ पे हमने आपको हिंदी नहीं बता पाया, मतलब दिमाग से केवल भूल गया उधर, तो आप ऐसा कर सकते हो कि जहाँ पे हो सकता है कि आपको नहीं पता हो वाकई, तो आपके पास कोई ना कोई तो बुक होगी, जैसे अगर आप हिंदी मीडियम से तैयारी कर रहे हो तो आपके पास कोई ना कोई तो बुक होगी, तो आप वहाँ से इसको कंसल्ट कर सकते हो, ठीक है। और ऐसा कोई बहुत कठिन बात नहीं है, आप तुरंत ढूंढ सकते हो। जैसे अभी मुझे congruent triangle बोला तो मैं इस, इसको मुझे देखना पड़ा कि इसका क्या है। जैसे इसको देखो बोल, बोला जाता है सर्वांग सम, क्या बोलते हैं, सर्वांग सर्वांग सम, ठीक है, त्रिभुज। तो अगर कहीं अगर मिस हो जाए तो उसको आप थोड़ा सा अपने से थोड़ा सा आप अपने से मेहनत कर लिया करिए इसके बारे में। तो देखो सर्वांग समता क्या होता है, मैंने आपको बताया कि जैसे कि हमने आपको एक उदाहरण दिया था कि एक सिक्का है, मान लो एक रुपये का सिक्का है, मान लो एक रुपये के सिक्के कई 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 अलग तरह के आते हैं। जैसे मान लो दस रुपये का सिक्का जो इस समय नया वाला सिक्का आया हुआ है ना, जो ये किनारे किनारे पीतल वाला पार्ट लगा हुआ है, तो अब दस वाला सिक्का चाहे जो आपके पास होगा या मेरे पास जो होगा दस रुपये का सिक्का, उनके जो शेप होंगे, उनका जो डायमेंशन होगा वह क्या होगा, सभी इक्वल होंगे। यानी वह देखने में कैसा होगा, सर्कुलर होगा, उसका जो रेडियस होगा वह भी इक्वल होगा, जो उसकी थिकनेस होगी ना वह भी इक्वल होगी। यानी हम कह सकते हैं कि अगर मैं आपके दस रुपये वाले सिक्कों को अगर मैं ले लूँ, आप मेरे वाले सिक्कों को ले लें, तो कोई इसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा। क्लियर है? इनका वेट इक्वल होगा, इनके साइड्स इक्वल होंगे, इनके डायमेंशन इक्वल होगा और इनका शेप इक्वल होगा। लेकिन अगर एक दस रुपये वाला सिक्का लिया जाए, क्लियर है, मान लो अभी हम टू डी फिगर की बात करते हैं, अब इसमें थिकनेस को इनको हटा देते हैं और हम एक रुपये वाला सिक्का लेते हैं, तो आप देखोगे कि यह बिल्कुल सिमिलर है, यह भी सर्कुलर है, यह भी सर्कुलर है, यानी देखने में यह एक दूसरे के जैसे लग रहे हैं, ठीक है। तो उसको बोला जाता है सिमिलर, यानी उसको समरूप बोला जाता है। इसी तरह Triangle, Triangle की बात करें कि जब Triangle एक दूसरे से बिल्कुल इम्पोज हो जाए, अगर आप जैसे मान लो एक Triangle यह है, ठीक है, दूसरा Triangle भी हमारा कुछ इस प्रकार से है, और इन दोनों Triangle को अगर एक दूसरे के ऊपर रख दिया जाए या एक दूसरे से बदल दिया जाए तो कोई फ़र्क नहीं आना चाहिए। यानी हम कहेंगे कि यह एंगल जो है यह बिल्कुल एंगल मिलना चाहिए, मैच करना चाहिए। या जो साइड के लेंथ मान लो अगर ये ए बी सी इनके लेंथ है तो यह भी ए बी सी होना चाहिए। क्लियर है? तो अगर हम दोनों को एक साथ रखें, एक बगल में रखें, तो कोई आप इनमें अंतर ना बता सको। क्लियर है? लेकिन अगर देखो एक यही और दूसरा है तो यह देखोगे कि शेप इसके जैसा है, बिल्कुल लुक लाइक, लुक अलाइक जैसा वर्ड आता है ना कि उसके जैसा दिख रहा है, लेकिन वह नहीं है, इनके डायमेंशन में अंतर है। ठीक है, जैसे एक छोटा वाला हो गया, एक छोटा हो गया या बड़ा हो गया, जैसे एक छोटी बॉल हो गई, एक बड़ी गेंद हो गई, तो शेप दोनों का सेम है, लेकिन इनमें वजन अंतर हो जाएगा, डायमेंशन अलग हो जाएगा। तो चूंकि यहाँ पे Triangle एक टू डी फिगर है तो केवल हम क्या बात करते हैं, डायमेंशन की बात करते हैं। यहाँ पे थिकनेस वगैरह को हम एक्सक्लूड कर देते हैं। तो अब अगर अब बात आती है कि कोई Triangle सर्वांग सम कैसे होगा, कॉन्ग्रुएंट कैसे होगा, तो देखो कॉन्ग्रुएंट होने के लिए बस दो शर्त होनी चाहिए कि उनके सभी साइड इक्वल हों और सभी एंगल इक्वल हो। अगर सभी साइड इक्वल हो गए, सभी साइड्स अगर इक्वल हो जाएं, तो जाहिर सी बात है, अगर मान लो यह दो मीटर का है, यह तीन मीटर, या हम ऐसे कहें अगर यह तीन मीटर है, यह चार मीटर है और यह पाँच मीटर है, तो यह क्या होगा, एक right angle triagnle बनेगा। अब मैंने बोला कि आप तीन चार पाँच की साइड का आप एक Triangle बनाओ, तो आप चाहे जैसे भी बनाओ, तीन चार पाँच, चाहे जिस प्रकार से बनाओ, आपका जो Triangle होगा इसी के इसी जैसा बनेगा, सेम होगा। मतलब कहने का मतलब दोनों सेम होंगे। इसमें भी एक नाइन्टी डिग्री का होगा, इसके साइड तीन पाँच चार होंगे, इसके साइड भी तीन चार पाँच होंगे, और यह एक right angle triagnle बनेगा। क्लियर है? तो यानी उसके साइड इक्वल हों और उनके एंगल्स बराबर हों। तो इसको नोट कर लीजिए। जो सबसे देखो, अब इसके बाद क्या होता है कि हम इसमें अलग अलग कंडीशन पढ़ते हैं कि क्या हो जाए तो सर्वांग सम हो जाए, लेकिन आपके दिमाग में हमेशा जो मुख्य बात याद होनी चाहिए वह होनी चाहिए कि कोई भी एंगल, कोई भी Triangle सिमिलर कॉन्ग्रुएंट तभी होगा जब उसके सभी तीनों साइड क्या हों, इक्वल हों, या हम ऐसे कहें कि सेम थ्री साइड्स और, और three and same three angles. साधारण भाषा में बोल दे कि सेम थ्री साइड्स पहला, दूसरा देखिए कि सेम थ्री एंगल्स, ठीक है। यानी अगर दो Triangle की बात करें तो उनमें दोनों में साइड भी सेम होना चाहिए और एंगल भी सेम होना चाहिए। तो ठीक है। अब देखो कभी-कभी क्या होता है कि हमको पूरे एंगल के बारे में जानकारी नहीं होती, ना पूरे साइड के बारे में जानकारी होती। हमें हो सकता है दो साइड दिया हो, उसके बीच का एक एंगल दिया हो, कुछ इस प्रकार से दिया हो, तब हम कैसे पता करेंगे कि यह Triangle कॉन्ग्रुएंट है या, या नहीं है। तो उसके लिए देखो, उसके लिए देखो पहला रूल हम अगर हम बात करें, पहले रूल की बात करें, और देखो का-, सा-, सर्वांग सम है जो congruent triangle है, इसके लिए सिंबल इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, दो इक्वल और एक इस प्रकार से। Similarity के लिए केवल एक सिंगल इसको यूज करते हैं। तो जो सबसे पहला रूल अगर हम बात करें वह होगा आपका पहला रूल कि तीनों साइड इक्वल हो, यानी एस एस एस, इसको सिंपल भाषा में ऐसा लिख सकते हैं कि एस एस एस, ठीक है, कॉन्ग्रुएंस। इसका क्या मतलब हुआ? इसका बस सिंपल से इतना ही मतलब है कि तीनों साइड क्या हो, इसके इक्वल हों। क्लियर है? तो देखो अगर मान लो हमको दो दो Triangle इस प्रकार से दिया है, ठीक है, दो Triangle हमको गिवन है, मान लो एक Triangle है ए बी सी और दूसरा Triangle है हमारा मान लो पी क्यू आर, यह है ए बी सी, यह है पी क्यू आर। तो यह Triangle तभी कॉन्ग्रुएंट बोले जाएंगे, ठीक है, जब इनके साइड्स, जैसे मान लो यह साइड ए बी इस साइड पी क्यू आर के बराबर है, यह साइड ए सी इस साइड पी आर के बराबर है, और यह साइड बी सी, ठीक है, यह क्यू आर के बराबर है। क्या बोला मैंने कि ए बी जो हमारा वह पी क्यू के बराबर हो, ए सी जो हमारा वह पी आर के बराबर हो, और बी सी जो हो हमारा क्यू आर के बराबर होगा। देखो जब साइड बराबर हो जाती है ना तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि इनके जो एंगल्स होते हैं वह भी बराबर हो जाएंगे। तो सपोज करो अगर यह एंगल बी, तो यहाँ पे आप देखोगे कि एंगल बी इक्वल्स टू किसके होगा। अब इस समय ध्यान हमेशा देना है कि एंगल जो बी किसके बराबर होगा वह एंगल क्यू के होगा, ठीक है। एंगल ए बराबर होगा किसके, एंगल पी के, और एंगल सी किसके बराबर होगा, एंगल आर के। देखो यही छोटी सी चीज़ है जहाँ पे इसमें गलती होती है, जहाँ पे लोगों को मैंने देखा कि बहुत स्ट्रगल करते हैं, उनको कॉन्ग्रुएंस या Similarity नहीं समझ में आती है, क्योंकि वे क्या है बुक्स ने केवल सीधे पढ़ लिए हैं केवल कि एस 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 मतलब अगर साइड्स बराबर होंगी तो जब उनको लिखने लिखने के लिए बोला जाता है तो उनको डिफिकल्टी होता है, उनको तकलीफ महसूस होती है। उसका बेस बस मेन कारण है कि वे समझते नहीं है कि देखो अगर हम बोल देते हैं कि triangle A B C congruence होगा, ठीक है, किसके होगा, पी क्यू आर के। यह हमेशा ध्यान रखना कि इस यह आर्डर हमेशा मेंटेन होना चाहिए। अगर एंगल ए एंगल पी के बराबर है, ठीक है, एंगल ए अगर एंगल पी के बराबर तो ए की जगह पे पी लिखा जाएगा, एंगल बी अगर एंगल अगर एंगल बी एंगल क्यू के बराबर तो क्यू लिखना, और एंगल सी अगर आर के बराबर तो सी आर के बराबर लिखेंगे। इस तरह से मत लिख देना कि क्यू पी आर, ठीक है। Triangle में तो हम लिख देते थे कि ए बी सी या कुछ भी लिख दो, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब कॉन्ग्रेंटी या कॉन्ग्रुएंस या Similarity की बात आती है तो वहाँ पे हमेशा ध्यान रखना कि इसका आर्डर बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि यह जो आर्डर होगा, जो एंगल के आर्डर होंगे वही सेम आर्डर यहाँ पे भी एंगल का होना चाहिए, यह बिल्कुल मस्ट है, ठीक है। तो यही इसीलिए सबसे गलती होती है। तो कॉन्ग्रुएंस हुआ चाहे Similarity, इनको पहचानने का और इनको इनके क्वेश्चन करने का रामबाण इलाज, यानी बोला जाता है रामबाण जो तरीका है, बिल्कुल एक उपाय है, वह है कि आप हमेशा एंगल को पकड़ो, ठीक है। साइड में हो सकता है आपको कन्फ्यूजन हो, क्योंकि यहाँ पे ए बी है तो यहाँ पे पी क्यू है, तो फिर आपको यहाँ पे हो सकता है कि ये क्लियर ना हो कि पहले हम पी के साथ में ए होगा कि क्यू के साथ में ए होगा, ठीक है। लेकिन जब आपने एंगल पकड़ लिया, मान लो यह अल्फा हो गया, यह बीटा हो गया, यह गामा हो गया, तो यहाँ पे अगर यह अल्फा है, यह बीटा है, यह गामा है, तो आपको अब कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि जो यह वर्टेक्स ए है वह वर्टेक्स पी के इक्वल होगा, या ऐसे कह लो कि यह जो एंगल ए है वह एंगल पी के बराबर है, एंगल बी, एंगल बीटा जो मतलब बी है जो वह एंगल क्यू के बराबर है, एंगल सी जो एंगल आर के बराबर है। क्लियर है? यह हमेशा याद रखना, यह आर्डर हमेशा मेंटेन करना है। यही इसमें जो सबसे जो सबसे सीखने वाली बात है कॉन्ग्रुएंस और Similarity में, कि आपको आर्डर मेंटेन करना होता है, और आर्डर मेंटेन करने का सबसे आसान और सबसे सटीक तरीका है जहाँ से आपसे कभी भी गलती नहीं होगी, आप एंगल को पकड़ो। क्लियर है? तो अब इसके बाद मुझे नहीं है कि ना, मुझे लगता है कि मतलब आपको अब कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, चाहे Similarity हो चाहे कॉन्ग्रुएंट। मैं क्वेश्चन करूंगा उसमें बताऊंगा कि आप कैसे इसको यूज़ करोगे, अन्यथा आप कभी भी देख लेना, जिनको इस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग नहीं है, आपके दोस्त यार होंगे जो क्वेश्चन वगैरह कर रहे होंगे, उनसे आप कभी देखिएगा तो उनको हमेशा इसमें प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वह इस चीज़ों को समझते नहीं है, उन्होंने बस केवल एक थ्योरम को रट रखा है।
तो पहला हमने बोला कि क्या होना चाहिए कि तीनों उसके साइड्स बराबर हो। अब देखो अगर मान लो तीनों साइड के बारे में हमको जानकारी ना हो, ठीक, मान लो हमको तीनों साइड के बारे में जानकारी ना हो, तो अगर लेकिन अगर हमको केवल एक साइड, उनके बीच का एंगल और फिर साइड के बारे में जानकारी हो, तब भी हम कह सकते हैं कि वह Triangle कॉन्ग्रुएंस होगा। इसका क्या मतलब हुआ, देखो अगर एक Triangle हमको दे रखा है इस प्रकार से, मान लो ए बी सी, और यह Triangle एक मान लो हमको दिया पी क्यू आर, यह पी क्यू आर है, यह ए बी सी है, यह एंगल, यह Triangle तब भी बोले जाएंगे कॉन्ग्रुएंट है यानी सर्वांग सम है, जब अगर मान लो यह side A B P Q के बराबर है, बी सी क्यू आर के बराबर है, और इन दोनों साइड्स के बीच में ए बी बी सी के बीच में जो एंगल यह है ना, इसी तरह जो पी क्यू और क्यू आर के बीच में जो यह एंगल है ना, यह भी बराबर हो जाए तो बोलोगे कि यह Triangle क्या होगा, सर्वांग सम होगा। यानी ए बी बराबर क्या हो, पी क्यू हो, बी सी बराबर क्या हो, क्यू आर हो। आप ध्यान से देख रहे हो कि यहाँ पे मैं ए लिख रहा हूँ तो यहाँ पे पी लिख रहा हूँ, ऐसा नहीं क्यू आर क्यू पी, क्योंकि इसकी, इसकी आदत शुरुआत से ही डालो। अगर आप गलत या इस चीज़ को अगर सही डायरेक्शन से नोट नहीं करते हो ना, तो यह आपको दिक्कत होगी, बहुत काफ़ी दिक्कत होगी। इसलिए सही पे आर्डर में लिखने का शुरुआत से ही आदत डाल दो। तो एंगल जो बी होगा, अगर वह हमको गिवन है कि एंगल, अगर एंगल बी जो है एंगल क्यू के बराबर है, इतना अगर हमको दे रखा है इफ, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि angle A B C, angle A B C सर्वांग सम होगा किसके, Triangle पी क्यू आर के। क्लियर है कि अगर हमको दिया कि ए बी बराबर पी क्यू, बी सी बराबर क्यू आर और एंगल बी एंगल क्यू के बराबर है, तो हम कहेंगे A B C P Q R के कॉन्ग्रुएंट है। ठीक है, ये हो गया दूसरा। तीसरा देख लेते हैं। और अगर एक चीज़ आप थोड़ा सा, अगर आप थोड़ा सा इमेजिन करो ना, जैसे एक कॉमन सेंस लॉजिक की बात करते हैं कि मान लो आपको यह फार्मूला याद नहीं है, जैसे साइड सभी साइड बराबर हैं तो ये तो हमको दिख जाएगा, जैसे इसकी बात करते हैं एस ए एस में, और ये मान लो आपको स्लिप कर रहा है दिमाग में से, वैसे होना नहीं चाहिए, ये तो बिल्कुल ईजी बात है, लेकिन मान लो किसी कारणवश यह चीज़ आपको नहीं समझ आई। देखो एक कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस तो हमारा हर जगह काम करना चाहिए। जैसे मान लो हमको, जैसे आप वो कि आपको दे दिया जाए कि एक साइड थ्री है, मान लो एक साइड आपको दे रखा सिक्स है, क्लियर है, और इनके बीच का एंगल मान लो दे रखा है हमको थीटा या साठ डिग्री कुछ भी दे रखा है मान लो। आपसे बोला गया कि मान लो एक साइड थ्री है, एक साइड सिक्स है, तो यह हमको फिक्स कर दिया गया कितना थ्री है, यह फिक्स कर दिया गया सिक्स, और इनका जो डायमेंशन है ना इन दोनों, सॉरी इन दोनों के बीच में जो स्पेस है, गैप है, यानी जो एंगल है बन रहा है, वह कितना सिक्सटी डिग्री का है। तो मेरे भाई एक बताओ कि अगर मैं एक दूसरा भी बना दूं इसी तरह का फिगर, कि इसमें भी हम तीन बना देते हैं, यहाँ पे भी छः बना देते हैं, और यहाँ पे भी हम एंगल सिक्सटी डिग्री डाल देते हैं, तो बताओ कि अगर कोई तीसरी एक लाइन होगी जो एक तीसरी लाइन होगी वह वह इनको मीट करने पे, यानी जो यह दूरी होगी, ठीक है, सपोज करो यह दूरी हमारी एक्स होगी, तो क्या यहाँ पे वह दूरी बदल जाएगी? आप कहोगे बिल्कुल नहीं। तो जब यह भी दूरी और यह भी दूरी बराबर होगी तो तीनों साइड इसके इक्वल हो गए। जब तीनों साइड्स इक्वल हो गए तो वह क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। समझ रहे हो? तो बेसिक्स एक बिल्कुल एक लाज, अगर आप कॉमन सेंस भी यूज़ करो तो समझ रहे, मतलब बात समझ में आएगी। तो कोई ऐसा नहीं है कि हमको हर जगह मैथमेटिकली अंडरस्टैंडिंग होनी, होनी चाहिए। कभी कभी क्या होना चाहिए कि हमारा कॉमन सेंस भी काम करना चाहिए। आप समझ रहे हो? इसको आप कुछ भी, जैसे अगर आप यहाँ पे इसको अगर आप मान लो छः तक एक्सटेंड कर दो, इसको भी छः बना लो, इसको भी छः तक एक्सटेंड कर दो। अब बताओ जो यह दूरी होगी, क्या जो यह दूरी होगी उससे अलग होगी? नहीं, सेम होगी दोनों दूरी। मान लो यह पी होगी तो यह भी पी होगी, ठीक है। तो इसीलिए क्या है ना कि कभी आप अब कभी भी कॉमन सेंस को कभी भी मत छोड़ना। आप मैथ कर रहे हो, फार्मूला राइट हो, सब कुछ करो, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसे हैं जो कॉमन सेंस के से हमारे अंडरस्टैंड हो जाती है। कभी कोई कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि हम उसके पीछे के फार्मूले जानते हैं, लॉजिक जानते हैं, लेकिन उससे कहीं तेज़ अगर हम अनकन्वेंशनल मेथड जिसको बोला जाता है, अनआर्थो ऑर्थोडॉक्स मेथड जो होता है, उससे करते हैं, बिल्कुल कन्वेंशनल मेथड कॉमन सेंस से करते हैं, तो वो हमारा जल्दी आंसर देता है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, तीसरा देख लेते हैं इसमें। यह तो हो गया, अब तीसरी की बात करते हैं। तीसरा होता है कि अगर हमारा दो एंगल बराबर हो मतलब और उनके बीच का साइड बराबर हो, ठीक है, तब भी हमारा Triangle क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंस हो जाएगा। जरा इसको समझ लेते हैं, या क्या बात है। जैसे इसी Triangle की बात करते हैं, या इसी Triangle में बात कर लेते हैं इसमें, या ऐसा करते बना देते हैं इसको कि मान लो हमको एक दिया Triangle ए बी सी, तो देखो इसका क्या मतलब हुआ, इसको समझते हैं कि देखो अगर मान लेते हैं ये हमारा ए बी सी है, ये आपका पी क्यू आर हो गया। हमने बोला इसमें क्या हो कि दो एंगल्स बराबर हो, सपोज करो एंगल बी एंगल क्यू बराबर है, इसी तरह एंगल सी एंगल आर बराबर है, क्लियर है। और इनके बीच का जो साइड होगा ए एस ए, यानी दो एंगल के बीच का साइड, यह मान लो साइड्स इक्वल है, तो बोला जाएगा कि triangle A B C congruent to triangle P Q R. मैंने क्या बोला कि angle A B C equals to angle P Q R और angle A C B equals to angle P R Q, और, और इफ मान लो यह दिया और B C equals to Q R, then you can call A B C congruent to P Q R, कि A B C congruent triangle होगा, सर्वांग सम होगा triangle पी क्यू आर के। क्लियर है? अब जरा इसको थोड़ा सा कॉमन सेंस से भी इस, इसको समझते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है इसको समझते हैं। देखो, जैसे अगर हमको पता है, आपके मन में एक सवाल उठना चाहिए कि मान लेते हैं सर एक हमारा यह Triangle है ए बी सी और यह दूसरा Triangle हमारा पी क्यू आर। ठीक है, आपने बोला सर एक Triangle हमारा यह ए बी सी है, दूसरा Triangle हमारा पी क्यू आर, और आपने बोला कि दो एंगल बराबर होने चाहिए। तो आपने बोला कि, कि सर चलो ए हमारे हमने मान लिया इसको थर्टी डिग्री, तो यह भी हमारा थर्टी डिग्री हो गया। फिर आपने कहा कि मैंने इसको सर सिक्सटी डिग्री मान लिया, तो यह भी हमारा सिक्सटी डिग्री हो गया। तो आप बोलोगे कि यह बचा हुआ रिमेनिंग एंगल कितना हो जाएगा, यह नाइन्टी डिग्री होगा। इसी तरह इसमें भी यह कितना हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। तो आप तो बोलोगे कि सर यह तो फिर एक congruent triangle बन गया। तो मैंने आपसे बोला था कि congruent triangle होने के लिए एंगल हमारे इक्वल होने चाहिए और साइड भी इक्वल होने चाहिए। अब देखो, क्या यह बताओ मुझे कि मान लेते हैं इन, इनके साइड से मान लो यह थ्री, जैसे देखो इसके साइड से मान लेते हैं हम कितना है, जैसे इसका साइड से मान लेते हैं तीन चार पाँच है। ठीक है, तो क्या बताओ कोई right angle triagnle इस, इस पैमाने का जिसमें एंगल तीस साठ नब्बे हो, क्या वह इस तरह से नहीं हो सकता कि तीन मान लो हमने चार का गुणा कर दिया सोलह हो जाएगा और ये कितना बीस, क्या इस पैमाने का नहीं हो सकता है? तो बताओ एक Triangle छोटा होगा एक Triangle बड़ा होगा, डायमेंशन अंतर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो यह सिमिलर होंगे लेकिन कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे। अब देखो जब आपने इस लाइन को फिक्स कर दिया कि नहीं यह चार से बड़ी नहीं होगी, तो जब आपने इसको फिक्स कर दिया तो यह सोलह तो हो नहीं सकता। ठीक है, और जब यह सोलह नहीं होगा यह चार होगा, तो अपने आप क्या होगा, सभी डायमेंशन हमारे फिक्स हो जाएंगे। तो डेफिनेटली फिर यह तीन के आसपास हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। हालांकि ऐसे उल्टा लिख दिया, यहाँ पे नाइन्टी के सामने वाला पाँच होगा, बस समझाने के लिए समझ लो इसको। तो इसलिए जो ये बीच वाला एंगल है ना, साइड्स है, इसको इक्वल होना ज़रूरी है। और वरना अगर आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि नहीं एंगल सभी इक्वल हो गए तब तो हमारा काम हो जाएगा, नहीं एंगल अगर इक्वल हो जाएंगे तो वो सिमिलर हो जाएगा लेकिन कॉन्ग्रुएंट नहीं होगा। कॉन्ग्रुएंसी के लिए दोनों कंडीशन फुलफिल होना चाहिए। ठीक है, three side equal plus same three angles. अगर मैंने नहीं बोला होगा उस समय तो हो सकता है मैं दिमाग में ना आया हो, इसको याद करना कि दोनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। क्लियर है? और इसमें देखो तीनों साइड्स अगर इक्वल होंगे तो वह डेफिनेटली कॉन्ग्रुएंट होगा, लेकिन तीनों साइड अगर उसके एंगल इक्वल होंगे तो वह जरूरी नहीं कि वह होगा कि congruent triangle हो। क्लियर है? तो अगर तीनों साइड्स हमारे इक्वल हैं तो वह कॉन्ग्रुएंट होगा। तो हम ऐसा प्रूव कर सकते हैं कि अगर तीनों साइड्स इक्वल हैं तो तीनों एंगल बराबर होंगे, और अगर तीनों एंगल बराबर होंगे और उसके एक भी साइड अगर हमको मिल गया कि एक साइड भी बराबर है, और वह कौन सा साइड इन दोनों के जो बीच में होगा लाई करना चाहिए, तभी हम उसके क्या है कि उसको मेजरमेंट को फिक्स कर पाएंगे। समझ रहे हो?
जैसे अगर यह ना फिक्स होके अगर इधर कहीं होता, राइट, मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर एक साइड आप फिक्स कर दो ना केवल, जैसे मतलब अगर एक साइड फिक्स कर दो चार, या आप फिक्स पाँच को ही फिक्स कर लो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने पाँच को फिक्स कर लिया तो हमको पता है कि अगर एक पाँच होगा और तीन चार पाँच वाला यानी एक right angle triagnle बन रहा है तो वो तीन चार पाँच का बनेगा। इसी तरह अगर कोई साइड्स मान लो छः हो गए, मान लो right angle triagnle नहीं है, तो सारे साइड्स ऑटोमेटिक क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। क्लियर है? तो यह हो गया बेसिक सा कॉन्सेप्ट। तो बस आप इसको याद रख लीजिए कि हमको दो साइड्स अगर दो एंगल इक्वल हो जाएं और को, कोई भी एक साइड हमारा अगर बराबर हो जाए, कोई भी एक साइड बराबर हो जाए, तो आप कह सकते हो कि वह एंगल क्या होगा, right angle triagnle होगा। तो कभी-कभी देखो अगर आप इसी चीज़ को इस तरह से भी बोल सकते हो कि इसको चार नाम दें या इसी में, ठीक है, इसको फोर ले लो, तो इसको लिख सकते हो चाहे ए ए एस या, या क्या लिखा जा सकता है ए एस ए ए ए। इसका क्या मतलब हुआ कि ए ए ए एस मतलब कि यह साइड बराबर होंगे, यह एंगल बराबर और यह साइड बराबर हो जाए। या देखो ए ए में क्या बोला कि एंगल बी बराबर क्या हो जाएगा, एंगल क्यू हो जाए, ठीक है, एंगल सी बराबर क्या हो जाए, एंगल आर हो जाए, और ए सी जो साइड है, साइड ए सी वह पी आर के बराबर हो जाए। यहाँ से देखो एक सेकेंड, तो ये जो साइड ए सी है क्या, इसके बराबर पी आर के हो जाए। और इसका क्या मतलब कि पहले साइड बराबर हो, तो मान लेते हैं कि यह साइड है, किसी कहीं से भी आप ले सकते हो, चाहे हम यहाँ से बी सी से बात कर लेते हैं कि मान लो हमारा बी सी बराबर हो किसके, बी सी बराबर हो जाए आपका क्यू आर के, क्यू आर के। अब इसके बाद जो नेक्स्ट एंगल है, तो इसके बाद क्यू बी सी के बाद कौन सा एंगल आएगा, यह सी वाला आएगा, तो एंगल सी और एंगल ए, एंगल सी जो है, एंगल सी एंगल आर के बराबर हो, राइट। इसी तरह से एंगल जो ए है वो एंगल पी के बराबर हो, तब भी हमारा एंगल, तभी हमारा ट्रायंगल क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा। यह बिल्कुल अच्छी तरह से इसको समझ लीजिए, क्लियर है। बस केवल इतना ध्यान रखना है, जैसे हमने पी लिया, सी हो गया, इसके बाद यह वाला जो नेक्स्ट इससे सटा हुआ है, यानी साइड कौन से होगी, एक साइड जो इसमें इंक्लूड हो वो बराबर होना चाहिए। या जैसे अगर आपने बी सी ले लिया यहाँ पे, सपोज करो बी सी क्यू आर के बराबर कर लिया, तो इससे एक सटा हुआ जो एंगल होगा इस साइड से, तो एक एंगल कौन सा होगा, आर होगा, इसमें कौन सा होगा, सी होगा, तो आर और पी और यहाँ पे सी और ए होना चाहिए इक्वल। क्लियर है। और एक बहुत ही कॉमन सा जो हम हमेशा यूज करते हैं वह होता है कि आप right angle triagnle में होता है कि आर एच एस करके। इसका क्या मतलब हुआ कि एक एंगल देखो, एक एंगल क्या हो हमारा right angle triagnle हो, क्लियर है। यानी इसको बोला ही जाता है कि right and hypotenuse and side. R represent करता है राइट को, राइट मतलब 90 डिग्री, एच रिप्रेजेंट करता है हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस मतलब कर्ण और साइड मतलब भुजा। इसका क्या मतलब देखो, अगर हम कहें इस तरह से कि दो ट्रायंगल से हमको गिवन है, दो ट्रायंगल हमको गिवन है इस प्रकार से, देखो फिर वही बात आती है कि हम साइड यहाँ पे क्यों ले रहे हैं कि इक्वल कर रहे हैं, क्योंकि देखो यह भी राइट हैंड साइड है, यह एक छोटा सा अगर हम इस डायमेंशन बना तो यह भी राइट हैंड साइड हो गया, तो देखने में तो दोनों सिमिलर लगेंगे, तो यानी ये सिमिलर होंगे लेकिन कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे। तो कॉन्ग्रुएंसी के लिए क्या चाहिए कि मान लो ये हमारा ए बी सी है, एंगल बी पी क्या हमारा राइट है, ये हमारा पी क्यू आर है, और एंगल क्यू पे क्या है, right angle triagnle है। अब जो हमने हमको कंडीशन दिया है कि अगर मान लो कि अगर मान लो कि जो इसके हाइपोटेनियस है, यानी एक एंगल तो पहले right angle triagnle होना चाहिए, तो मान लेते हैं बी बराबर एंगल क्यू, ये क्या है, ये हमारा right angle triagnle है, क्लियर है। और इसके हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस कितना ए सी और पी क्यू, यह बराबर हो और इसका एक साइड बराबर हो, तो मान लो कोई एक साइड मान लो बी सी बराबर है किसके, बी सी बराबर किसके, क्यू आर के, ठीक है। एक एंगल बराबर हो गया, एक साइड बराबर हो गए और हाइपोटेनियस बराबर हो गया, तो आप कहोगे डेफिनेटली एंगल triangle, ठीक है, right angle triagnle है तो इसको थोड़ा सा right angle triagnle जैसा रिप्रेजेंट करते हैं, right angle triangle A B C congruent to right angle triangle P Q R, या triangle A B C congruent होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा किसके, पी क्यू आर के, ठीक है। तो यह पांच कंडीशन हो गए। अगर समझे, सही समझे तो आ, मतलब अगर हम इसको कैटेगराइज कर दें तो दो तरीका, साइड को तो हमको सबको पता है, एक होता है कि दो साइड बराबर हो और उसके बीच का एक एंगल बराबर हो, पहला, और वो अभी हमको अंडरस्टूड है। एक होता है कि दो एंगल बराबर हो और कोई एक साइड बराबर हो, क्लियर है, दो एंगल बराबर हो और एक साइड बराबर हो तभी हमारा काम हो जाएगा, यानी दो एंगल हो और कोई एक साइड बराबर हो, बस इतना समझ लो। और तीसरा जो हमको याद करना है कि एक right angle triagnle हो, एक हाइपोटेनियस इक्वल हो और साइड्स एक बराबर हो, तो वो अभी क्या होगा, एक congruent triangle होगा। तो यह हो गया कॉन्ग्रुएंस, किसी भी ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट, उसको चेक करना है कि यह congruent triangle है गिवन दो ट्रायंगल या नहीं, तो उनके लिए कंडीशन होती है, ठीक है। इनको थारोली फिर से रिवाइज कर लीजिएगा। अब हम आगे बात करते हैं Similarity की, जो हमको सबसे ज़्यादा यूज होगा Similarity, कि दो ट्रायंगल सिमिलर कब होंगे। तो पहले Similarity का मीनिंग समझ लो कि Similarity की फुलफिल होने के लिए क्या ज़रूरत होती है। तो हेडिंग डालते हैं कि Similarity of triangle, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपने देखा था कि इसका यूज हमने हमको पढ़, पढ़ा था जब हम मेंसुरेशन में कोन के क्वेश्चन कर रहे थे, तो वहाँ पे भी इसकी हमको रिक्वायरमेंट हुई थी, ठीक है। Similarity, Similarity of triangle, तो कोई भी Triangle सिमिलर कब होगा? जब उसमें जो करस्पॉन्डिंग एंगल होंगे ना वह क्या हो, इक्वल। इक्वल का मतलब, या उसको देखो आप बुक में पढ़ोगे तो आपको इस तरह वर्ड मिलेगा कि करस्पॉन्डिंग एंगल क्या हो हमारे, कॉन्ग्रुएंट हो। और कॉन्ग्रुएंट का वर्ड का मीनिंग ही आप इतना समझ लो कि इक्वल, इसके मतलब ही समझ लो क्या, इक्वल, बराबर, ठीक है। तो इसको हम, इसको मीनिंग आप समझ लो कि कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है इक्वल। इसको आप नोट डाउन कर लो। जहाँ पे आप कॉन्ग्रुएंट वर्ड पढ़ रहे हो तो इसका मतलब कि हमसे बोला जा रहा है कि वे इक्वल हैं, ठीक है। तो अगर कोई भी दो Triangle अगर हमको गिवन है तो वे तभी बोले जाएंगे इक्वल होंगे, सिमिलर होंगे जब, जब करस्पॉन्डिंग एंगल, करस्पॉन्डिंग को हिंदी में बोला जाता है संगत, संगत कोण, ठीक है। Corresponding angle, corresponding angle are congruent, ठीक है। प्लस, प्लस दूसरा क्या कंडीशन होना चाहिए, जो उनके साइड का, जो इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स होते हैं ना, वे एक प्रोपोर्शन होने चाहिए। लिख सकते हैं कि their corresponding sides are in proportion, are in proportion, ठीक है। अब जरा इसका ध्यान से मतलब समझो, इसका मतलब क्या हुआ। जैसे मैं बात करता हूँ कि एक Triangle इस तरह से हम, हमको गिवन है कि मान लो ये एक Triangle हमको ए बी सी दे रखा है और ये एक बड़ा वाला Triangle हमको दे रखा है पी क्यू आर, ठीक है। यह आपका ए बी सी और ये हमको दे रखा है पी क्यू आर। तो सबसे पहले चीज़ होना चाहिए कि इनके एंगल्स क्या होने चाहिए, कॉन्ग्रुएंट होने चाहिए। कॉन्ग्रुएंट का मतलब होगा कि इक्वल होने चाहिए, यानी अगर यह अल्फ़ा है या बीटा है या मान लो गामा है तो यह भी क्या होना चाहिए, अल्फ़ा होना चाहिए, बीटा होना चाहिए और यह गामा होना चाहिए। यानी एंगल कोई ऐसा नहीं कि एंगल में प्रोपोर्शन होना चाहिए। प्रोपोर्शनलिटी का क्या मतलब हो गया कि जैसे मान लो करो कि यह तीस है, यह साठ है, तो इनका प्रोपोर्शन देखा जाए तो तीस बटा में साठ यानी एक बटा में दो होना चाहिए। तो इस तरह से नहीं हो कि यहाँ पे भी मान लो यह पैंतालीस डिग्री हो गया तो ये नब्बे डिग्री हो गया, यह भी क्या हो गया एक अनुपात में दो है, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से कुछ नंबर हो, यहाँ पे कुछ नंबर हो, इस तरह से, क्लियर है। तो ये इसमें प्रोपोर्शनलिटी नहीं चाहिए, इसमें एग्जैक्ट नंबर चाहिए। अगर वह थर्टी है तो उसमें भी थर्टी होना चाहिए, वह सिक्सटी है तो वह भी सिक्सटी होना चाहिए, क्लियर। कॉन्ग्रुएंट का मतलब यह हो गया कि यानी इक्वल होना चाहिए। और दूसरा जो वर्ड है हमको करस्पॉन्डिंग का मतलब होता है कि जैसे अगर हमने बोला कि angle triangle A B C, जो आर्डर लिख रहा हूँ उसी आर्डर में सिमिलर टू, Similarity के लिए केवल एक सिम, ये सिंबल बनता है पी क्यू आर। तो देखो अगर जैसे इस आर्डर में लिखोगे ना ए बी, तो यहाँ से क्या मिलेगा पी क्यू, यहाँ से अगर आप बी सी लोगे तो यहाँ से क्या मिलेगा क्यू आर, यहाँ से सी ए सी ए लोगे तो यहाँ से क्या मिलेगा आर पी। यह हमेशा ध्यान रखना, यह आर्डर हमेशा मेंटेन होना चाहिए। तो अगर यह क्या होना चाहिए कॉन्ग्रुएंट, यह करस्पॉन्डिंग साइड जो है इनको बोला जाता है कि करस्पॉन्डिंग साइड है। यह क्या है, यह करस्पॉन्डिंग साइड्स है, यानी ए जो है ए बी यह पी क्यू हो गया, ए सी जो हो गया यह पी आर हो गया, बी सी जो हो गया यह हो गया आपका क्यू आर हो गया। क्लियर है, यह करस्पॉन्डिंग साइड हो गया, यह प्रपोर्शन में होनी चाहिए। जैसे मान लो ये हमारे साइड थ्री फोर फाइव है, अब इसका मान लो मल्टीपल ले लो ये छः आठ और दस, यह एक right angle triagnle है। तो आप यह बोल सकते हो कि दोनों ट्रायंगल क्या होंगे, सिमिलर होंगे। क्यों? क्योंकि देखो इसमें एक प्रोपोर्शनलिटी है। अगर ए बी अपान में आप पी क्यू की बात करो, यहाँ से देखो ए बी अपान में पी क्यू बराबर ए सी अपान में पी आर बराबर में बी सी अपान में क्यू आर। जरा प्रोपोर्शनलिटी लिखो, three by six, A C कितना होगा four by eight, five by ten, और ये सब किसके बराबर एक बटा दो। तो ये क्या हो रहा है, सभी इक्वल्स हैं। तो इसका मतलब हो गया ना, जब यह प्रपोर्शनल हो गया तो इसका बस इतना ही पता, इससे हमको यह पता चलता है जब कोई चीज़ प्रोपोर्शनलिटी में होती है ना, जैसे यह लाइन हम बोलें, जैसे यह लाइन, यह लाइन क्या है इसके, या ऐसे इसी ट्रायंगल में समझते हैं कि यह प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ कि यह इसके, इसके डायमेंशन को बता रहा है कि मैग्नीट्यूड, इसके डायमेंशन के मैग्नीट्यूड को बता रहा है कि यह एम्पलीफाई हो रहा है, ठीक है, यानी इसमें फैलाव हो रहा है या बड़ा हो रहा है या छोटा हो रहा है, ठीक है, श्रिंकिंग या एम्पलीफाई। जैसे देखो ये तीन से क्या हो गया छः हो गया, यानी आप इसको देख रहे हो मल्टीपल है, दो गुना हो रहा है, यानी आप कह सकते हो कि कोई अगर हमारा छोटा सा फिगर यही था, यह क्या हो गया बस बड़ा बन गया। अब बड़ा बनने के लिए क्या होगा, इसके साइड से बड़े हो गए होंगे, एम्पलीफाई हो गया। जैसे आप कभी को, जैसे आप मान लो कोई एक इस तरह से वर्ड लिखा हुआ है और इसको आप जूम करते हो तो जूम में क्या होता है कि आप देखते हो कि सारे वर्ड जूम हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि अगर आप मान लो कोई वर्ड लिखा, मान लो पेन लिखा हुआ है, अब इसको आप जूम करते हो तो ई को जूम करोगे तो ऐसा नहीं कि ई को जूम कर रहे हैं तो ई और पी और एन जूम नहीं होगा, ठीक है, यानी इसके सभी डायमेंशन जूम होते हैं। तो इसी तरह से प्रोपोर्शनलिटी का मतलब हो गया कि यह क्या हो रहा है, एम्पलीफाई हो रहा है, बड़ा हो रहा है या छोटा हो रहा है, जो भी। इससे हमको यह डिसाइड करने में मदद मिलती है कि अगर सभी साइड से जूम हो रही है इक्वल टाइम्स, जैसे तीन से छः हो रहा है, पाँच से दस हो रहा है, चार से आठ हो रहा है, हमको पता चल रहा है कि सभी साइड दो गुनी हो रही है एक साथ में, ठीक है। तो यानी हमको ये इससे यह पता चला कि हमारे जो फिगर में या हमारे जो शेप में ना कोई परिवर्तन नहीं आएगा, ठीक है। जैसे यही वर्ड अगर हमारा पेन लिखा है और हमने इसको जूम किया, मान लो ई तो हमारा जूम हो गया, पी इतना बड़ा ही रह गया, यानी इतना बड़ा रह गया, तो अब यह क्या हो गया, हमारा जो शेप है वो डिस्टार्ट हो गया, ठीक है। जो हमारा मूल जो हमारा फिगर था, जिसको बोल सकते हो आप क्या कि जो ओरिजिनल हमारा फिगर है उसमें डिस्टॉर्शन आ गया।
और अगर यह मान लो दो गुना फिगर हो गया, यह भी दो गुना हो जाए, यह भी दो गुना हो जाए, यानी इस प्रकार से अगर हो जाए तो आप कहोगे ठीक है फिगर तो हमारा बड़ा हो गया, लेकिन हमारा जो डायमेंशन है वह क्या हो गया, इक्वल हुआ। क्लियर है? तो प्रोपोर्शनलिटी हमको इस बात की पता चलती है कि जो हमारे फिगर में डिस्टॉर्शन नहीं आया, बस वह क्या हो गया, मैग्नीफाई हो गया या छोटा हो गया, जो भी हो सकता है। इसलिए हमको प्रोपोर्शनलिटी चेक करना होता है। तो अब Similarity को कैसे टेस्ट करेंगे, ये तो हमको बेसिक पता चलेगा कि ये पता होना चाहिए। तो Similarity को भी टेस्ट करने के लिए जैसे हमने कॉन्ग्रुएंस में देखा उसी तरह इसमें भी समझेंगे। अच्छा, एक चीज़ तो आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी कि every congruent triangle should be similar होना, ठीक है, यानी सभी congruent triangle शुड क्या मस्ट होना चाहिए कि सभी जो congruent triangle होंगे वह सिमिलर ही होंगे, लेकिन सभी Similar triangle कॉन्ग्रुएंट नहीं होगा, ठीक है। जैसे एक यह Triangle और यह Triangle ये कॉन्ग्रुएंट है, एक दूसरे जैसे लग रहे हैं तो ये सिमिलर भी है, लेकिन यह एक ये दोनों क्या है, एक दूसरे जैसे लग रहे हैं, सिमिलर है, लेकिन यह कॉन्ग्रुएंट नहीं है। तो हमेशा ध्यान रखना कि सभी congruent triangle सिमिलर होंगे, लेकिन कोई भी congruent triangle, ठीक है, Similar triangle कॉन्ग्रुएंट नहीं होगा। या इसको हम रीजनिंग की भाषा में समझाएं आपको, वेन डायग्राम की भाषा में, तो यह बड़ा वाला सर्कल हमको रिप्रेजेंट करेगा किसको, कॉन्ग्रुएंट को। यह कॉन्ग्रुएंट हो गया। अब हम मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं तो उस, उस उसका यूज करेंगे ना, अब हम बार बार हम लिखेंगे तो लिखा थोड़ी जाएगा वर्ड, हमको थोड़ा स्मार्ट बनना होगा। ये हमारा क्या हो गया, यह सिमिलर हो गया, Similar triangle हो गया। तो जो चीज़ें पढ़ा करो उसको अप्लाई किया करो, ठीक है। अपने नोट्स में इस छोटा सा ऐसा फिगर बना लो जहाँ पे नोटबुक पढ़ रहे हो आप, हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएगा अगर आप इस चीज़ को समझ पा रहे हो बस। क्लियर है? अगर इसके बाहर चाहो तो यूनियन बना लो, Triangle को रिप्रेजेंट कर लो। सेट थ्योरी तो आपने पढ़ा नहीं होगा तो बस आप इतना ही समझ लो। आगे बढ़ते हैं, अब जरा इसके लिए समझते हैं कुछ कंडीशन क्या होती है, और इसको पहचानना बहुत ही आसान है। जैसे पहला ही देख लो, जैसे हमने बात किया था कि अगर दो एंगल बराबर हो जाएंगे तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा, तो तीनों एंगल बराबर हो जाएंगे तो वह डेफिनेटली सिमिलर होगा, कॉन्ग्रुएंट नहीं होगा लेकिन सिमिलर तो होगा। अभी हमने पीछे समझा था। तो पहला आप इसी से स्टार्ट करते हैं कि मान लो कि दो एंगल हमारे क्या हो जाएं, बराबर हो जाएं, दो एंगल बराबर हो जाएं। तो देखो जैसे यह एक हमारा मान लो Triangle ए बी सी है और यह एक Triangle आपका पी क्यू आर, यह हो गया आपका ए बी सी, यह हो गया आपका पी क्यू आर। तो बताओ अगर दो एंगल बराबर हैं, मान लो एंगल बी, या ऐसा लिख देते हैं if angle B equals to angle Q. हाँ, यह बार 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 मैं आपको समझा रहा हूँ कि यह हमेशा सेम रहना चाहिए, आर्डर सेम होना चाहिए। कि अगर A B C P Q R के सिमिलर है तो ए की जगह पे पी, बी के जगह पे क्यू, सी के प्लेस पे आर होना चाहिए, यह हमेशा होना चाहिए।
और मान लो एंगल सी आपका एंगल आर के बराबर है, तो, तो हम कह सकते हैं कि अगर यह दो एंगल बराबर हैं, ठीक है, तो तीसरा एंगल डेफिनेटली बराबर होगा। जैसे मान लो यह 45 है, यह 90 है, तो यह भी 45 होगा। इसी तरह यह 45 है, यह 90 है, तो यह भी 45 होगा। तो तीनों अगर दो एंगल बराबर होंगे तो तीनों एंगल बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो चाहे दो इसको चाहे तीन एंगल लिख लो, चाहे दो एंगल बराबर हो, तब भी क्या होगा, हमारा ट्रायंगल सिमिलर होगा। और ये हमने शुरुआत में, क्योंकि हमने दो एंगल इसलिए लिखा है क्योंकि यह तो हम पहले बता, आपको बता ही चुके हैं कि हमारा एंगल Similarity होने के लिए क्या चाहिए, कॉन्ग्रुएंट होना चाहिए एंगल, या इक्वल होने चाहिए। क्लियर है, कॉन्ग्रुएंट का मतलब इक्वल होता है। दूसरा देख लो, दूसरा मैंने आपको जैसे एक बताया था कि एस ए एस कि एक साइड में इस बराबर हो तब भी हमारा हो जाएगा। देखो दूसरा देख लेते हैं, S A S A S A S, यह क्या था कि मान लो अगर हमको दो एंगल दिया हुआ है, ठीक है, दो ट्रायंगल दे रखे हैं इस प्रकार से, यह है ए बी सी, यह है आपका पी क्यू आर, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक चीज़ इसको लिख लो इस तरह से, तो आप बोलोगे कि definitely A B C similar होगा ट्रायंगल पी क्यू आर के। और यहाँ पे देखो इसको समझना, अगर हमको मान लो गिवन है कि दो साइड्स बराबर हैं और उसके बीच का एक एंगल बराबर है, तो मान लो दो साइड हम कौन कौन सा ले लेते हैं, चलो मान लो ए बी बराबर है पी क्यू के और बी सी बराबर है क्यू आर के, और इन दोनों साइड के बीच में यह एंगल बी इसके बराबर है, तो आप कहोगे कि यानी हमने क्या बोला, इफ ए बी बराबर में पी क्यू, बी सी बराबर में क्यू आर और एंगल बी किसके बराबर हो, एंगल क्यू के बराबर हो, ठीक है। इसमें लिखने का सही तरीका तो आप ऐसे लिख सकते हो ए बी सी, ठीक है, सी बी क्यू भी लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि एंगल की बात कर रहे हैं। तो आप कहोगे कि ट्रायंगल, अच्छा ठीक ठीक एक सॉरी, यह अगर बराबर हो जाएगा, ठीक है, अगर यह बराबर हो गए तो यह तो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, अगर यह साइड्स बराबर हो जाएंगे तो यह कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो ये तो हमने कॉन्ग्रुएंस में भी पढ़ा हुआ था। यहाँ पे क्या है, इनको प्रोपोर्शनल होना होगा। आप कहोगे ए बी और पी क्यू को यह प्रोपोर्शन हो, प्रोपोर्शन में हो, ठीक है। यानी आप ऐसे बोलोगे कि जो हमारा ए बी साइड है ना, वह जो ए बी साइड और पी क्यू का जो रेशियो होगा वही बी सी अपान में क्यू आर का भी रेशियो होना ही चाहिए। और एक एंगल अगर बराबर हो तब कहोगे कि आप A B C similar to triangle P Q R. बिल्कुल कंठस्थ कर लीजिए कि दो एंगल बराबर, दो साइड्स प्रोपोर्शनल हो और एक एंगल बराबर हो तो यह क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट सिमिलर हो जाएगा।
क्लियर है? और अगर यह मान लो बराबर हो जाए, ए बी बराबर पी क्यू हो जाए, यानी अगर यह बराबर हो जाए, यानी इनका जो इनका जो रेशियो आ जाए कितना जाए, वन इस टू वन का, यानी वन इस, यह भी वन हो जाए यह भी वन हो जाए, वन वन होने का मतलब हुआ कि ए बी जितना है उतना पी क्यू हो जाए, तो वन वन हो गया तो यह क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। क्लियर है? यानी सेम हो जाएंगे। और अगर मान लो यह कुछ भी रेशियो आ रहा है, एक बटा दो, एक बटा दो आ रहा है, या एक बटा चार यह आ रहा है, एक बटा चार आ रहा है, तो यह क्या होगा, यह सिमिलर होगा। क्लियर है? और वन आ गया तो क्या हो जाएगा, वह कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। सिंपल सी बात है। क्लियर है? आगे बढ़े। और इसी तरह अगर हम साइड की बात कर रहे हैं तो हमको पता है कि तीनों साइड क्या होनी चाहिए, प्रोपोर्शनल चाहिए। ये तुमने आपको थ्योरी में समझा दिया था। तो आप इसको लिख सकते हो एस एस Similarity, Similarity, इसको समझ लो ये क्या हुआ, या इसी में देख लो, इजी है बिल्कुल, कि अगर हम कहें कि देखो, अगर हम कहें इफ़ मान लो, हम मान लेते हैं कि अगर ए बी जो है, ए बी पी क्यू के, ए बी और पी क्यू, बी सी और क्यू आर एवं ए सी पी आर, इनका जो साइड का रेशियो है ना वह अगर सेम हो, सभी सेम हो, आप बोल सकते हो कि यह एंगल क्या होंगे, डेफिनेटली क्या होंगे, डेफिनेटली सिमिलर होंगे। ठीक है। तो जैसे हमने बोला कि अगर मान लो ये, जैसे यह ले लो तीन छः आ या तीन छः, इसको आठ ले लो, तो यह कितना होना चाहिए, ये मान लो दो दो गुना कर देते हैं तो यह हो जाएगा छः बारह और सोलह, तो आपको हो गया यह क्या होंगे, सिमिलर होंगे। क्यों? क्योंकि इनका सभी का जो साइड के जो रे, रेशियो है वह कितना होगा, वन बाई टू होगा। क्लियर है? तो बस इसको लिखने की जरूरत नहीं है। जैसे यह हो गया Triangle का, हमने बस समझा दिया शुरुआत में आपको कि इनके Similarity के लिए क्या होनी चाहिए, इनके साइड जो हम है, इनके साइड का जो रेशियो होना चाहिए वह सेम होना चाहिए। लेकिन हाँ, यहाँ पे हमेशा ध्यान देना, जैसे एस एस अगर ये बराबर होंगे तो कॉन्ग्रुएंट होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे तो Similarity होगी। तो प्रोपोर्शनल Similarity में ना हमको बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता, बस हमको बस यह प्रूव कर देना होता कि इनके जो साइड्स हैं वह क्या है, प्रोपोर्शन में। लेकिन जब कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करना होता है तो वह डिफिकल्ट होता है, क्योंकि वहाँ पे हमको एग्जैक्ट मान निकालना होता है कि एब्सोल्यूट वैल्यू क्या है ए बी की और पी क्यू की, यह हमको प्रूव करना पड़ता है। और Similarity में तो हमने ए बी और बी क्यू, ए बी और पी क्यू का दिखा दिया रेशियो, चलो भाई इसका एक एक बटा दो है, इसी तरह बी सी क्यू आर का एक बटा दो है, तो हमारा काम बन जाएगा। और एक और कोई Triangle, एक एंगल ए सी और बाई पी आर बता देंगे कि यह भी एक वन बाई टू है, तो यह सिमिलर हो जाएगा। क्लियर है? तो यह हो गया हमारा Similarity का रूल। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों को यह हमारा कॉन्ग्रुएंट हो गया। आप समझ लीजिए कि आप मैं आपने बहुत ही बड़ी चीज़ें चीज़ जो है कवर कर लिया है। खासतौर में अगर ज्योमेट्री की बात करें Triangle में, तो इन सारी चीज़ों का काफ़ी यूज होता है जहाँ पे हमको एरिया निकालना होता है, कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल का प्रॉपर्टी और Similarity का। तो जैसे मैंने आपको समझाया ना, इस तरह से आपकी अंडरस्टैंडिंग के थ्रू अगर आप उसको समझोगे ना तो कभी रटना नहीं पड़ेगा। अन्यथा इसको अगर आप रट रट के अगर याद करते हो ना तो फिर वो बहुत ही डिफिकल्ट है, क्योंकि अभी आप पढ़ रहे हो, हो सकता है याद हो जाए, कुछ दिन बाद फिर भूल जाएगा, कुछ दिन बाद बाद पता चला आप कंफ्यूज करने लग जाओगे कॉन्ग्रुएंस में और Similarity में। क्लियर है? अगर आपकी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग होगी तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखो इसी Similarity का यूज करके ना कई सारे थ्योरम बनते हैं, कई सारी प्रॉपर्टियाँ होती हैं, उनको हम सीख लेते हैं इसी के थ्रू, इसी के साथ। ठीक है, तो यह जो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं आगे, ये बहुत ही काम की चीज़ है, इस पर क्वेश्चन हमेशा आता है। तो हेडिंग डाल लो कि property of similar triangle, properties of, properties of similar, similar triangle. इस पे समझ लीजिए कि आपको हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको अच्छे से समझिएगा। तो देखो सबसे पहली चीज़, अगर हमको दो ट्रायंगल गिवन है, ठीक है, एक ट्रायंगल मान लो ए बी सी हमारा, या एक ट्रायंगल हमारा ए बी सी है, दूसरा ट्रायंगल मान लो इस तरह से हमको पी क्यू आर गिवन है, और हमको यह दे रखा है कि यह दो ट्रायंगल यानी ए बी सी और पी क्यू आर क्या है, सिमिलर हैं। तो आप ध्यान रखना कि पहली चीज़, जो सबसे पहली चीज़ कि रेशियो ऑफ साइड, ठीक है, ratio of sides, ratio of sides, ठीक है, यह बराबर होता है रेशियो ऑफ, यह किसके बराबर होगा, रेशियो ऑफ, रेशियो ऑफ, अब देखो मैं एक ही साथ में सारा लिखता जा रहा हूँ, नोट कर लेना। रेशियो ऑफ हाइट के बराबर होता है, रेशियो ऑफ हाइट, जिसको आप एल्टीट्यूड भी बोलते हो, एल्टीट्यूड भी बोला जाता है, एल्टीट्यूड, ठीक है। दूसरा ratio of medians, ratio of angle bisector, angle bisector, ठीक है, बाइसेक्टर्स या लिख सकते हैं, मीडियंस लिख सकते हैं। और यह क्या होगा, ratio of inradii, of inradii, अंतःवृत्त की त्रिज्या और सर्कम रेडाई, ठीक है। यह इतनी चीज़ें एक साथ में आप समझिए कि अगर दो सिम, ट्रायंगल सिमिलर हैं तो इनके जो साइड का रेशियो होगा ना, वही इनके हाइट का रेशियो होगा, वही एल्टीट्यूड का रेशियो होगा, वही मीडियन का होगा, वही एंगल बाइसेक्टर का, इन रेडाई का और सर्कम रेडाई का होगा। क्लियर है? तो जैसे अगर हम कहें कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं और मान लो ये हमारा एल्टीट्यूड है ए एच और यह आपका क्या है, मान लो पी एन है, तो आप कहोगे कि जो एल टी, जो साइड का रेशियो होगा, मान लो साइड का रेशियो ए बी की बात कर लेते हैं कि ए बी अपान में पी क्यू होगा ना, वही रेशियो ए एच अपान में क्या होगा, पी एन होगा। इसी तरह से अगर आप मान लो कि ये हमारा मीडियन ड्रा कर लेते हैं, ये मीडियन है, मान लो ए ए जी है और यह मान लो इस तरह से हम एक ड्रा कर लेते हैं एम है, यह क्या हो गया आपका मीडियन है। तो जो रेशियो ए बी अपान में पी क्यू का होगा, राइट, जो इनकी साइड का रेशियो होगा वही इनके मीडियंस का रेशियो होगा, ए जी अपान में पी एम। इसी प्रकार से बाकी सारे, ठीक है। तो इनको याद कर लीजिए, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है। आगे देखते हैं और प्रॉपर्टी Similarity के। देखो Similarity का एक प्रॉपर्टी होता है कि जो रेशियो ऑफ एंगल होता है, या इसी में हम इसको इंक्लूड कर दिए होते हैं कि जो रेशियो ऑफ साइड होगा ना वही क्या होगा, ratio of square of corresponding sides होता है, ठीक है। या इसको हम अलग से ही समझ लेते हैं कि देखो अगर हमको निकालना है कि रेशियो एरिया का अगर रेशियो निकालना है, ठीक है, एरिया का रेशियो जो होगा वही इनके साइड के रेशियो का स्क्वायर होगा। या आप ऐसे कर लो कि ratio of, ratio of sides का स्क्वायर यही क्या होगा, यही होगा ratio of area, ratio of area, ठीक है। जैसे यही हमारा था ना, अब इसमें रेशियो ऑफ साइड का ए बी का बाई पी क्यू का whole square, B C by Q R का whole square, A C by P, P R का होल स्क्वायर, ठीक है। मान लो इस तरह से हमको दिया है कि triangle, triangle A B C similar to triangle P Q R, clear है। तो देखो जिस आर्डर में लिख रहा हूँ यह हमेशा ध्यान देना। जैसे मैं यहाँ पे आपको समझाने के लिए मैं इसको थोड़ा बदल देता हूँ। चलो ये हो गया अब हमारा पी आर क्यू। तो अब जैसे पी क्यू ले रहे थे ना, अब यहाँ पे पी आर लेना, ए बी की बात कर रहे हो तो यहाँ पे पी क्यू आर की, बी सी की बात करोगे तो क्यू आर, क्यू पी की बात करोगे तो यहाँ पे सी ए की बात करना है, क्लियर है। यह हमेशा ध्यान रखना है। तो देखो अगर हमको, हमको मान लो ये हमने क्या मान लिया, पी आर क्यू की बात कर लिया। तो देखो अगर रेशियो ऑफ साइड्स, तो साइड की रेशियो कितना होगी, होंगे ए बी, तो पी आर साइड का whole square plus sorry equal B C upon में आर क्यू का होल स्क्वायर बराबर में सी, ठीक है, सी ए अपान में क्यू पी का होल स्क्वायर, यह होगा इनके एरिया का स्क्वायर के बराबर होगा, ठीक है। तो इनका एरिया क्या होगा, इनका एरिया मान लो Triangle A B C अपान में यही होगा area of triangle P R Q के बराबर होगा, ठीक है। तो यह, यह बात हमारी दूसरी चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल याद कर लीजिए कि जो इनके साइड का स्क्वायर होगा ना रेशियो का, जो इनके साइड के रेशियो का स्क्वायर होगा यही इनके एरिया के रेशियो के बराबर होगा, क्लियर है। देखो इस Triangle को इससे कंफ्यूज मत करना। अब यहाँ पे यह Triangle यहाँ पे A B C P R Q के बराबर है, ठीक है, यहाँ पे A B C P R Q के बराबर है। इसका मतलब अगर आप जैसे उसी Triangle में देखना चाहते हो, मान लो इसी Triangle इसी तरह से अगर आप बोल रहे हो ए बी सी, ये हमारा यहाँ था क्या पी क्यू आर, तो अब यहाँ पे क्या होगा ना, जो एंगल बी है वह आर के बराबर है, तो मान लो अगर यह थीटा डिग्री है तो यहाँ पे आर ऑफ थीटा होगा, क्लियर है।
यहाँ पे एंगल ए अगर अल्फ़ा होगा तो यहाँ पे भी अभी भी अल्फ़ा है, और अगर यहाँ पे सी जो हमारा बीटा है तो यहाँ पे क्यू बीटा होगा। क्यों? क्योंकि क्यू की जगह पे सी है, आर की जगह पे बी है, पी की जगह पे ए है। तो देखो इसको हमेशा ध्यान रखना, मैं इसलिए बार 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 इसको आप समझा रहा हूँ कि यही जो की है बिल्कुल Similarity और congruent triangle का, अगर आप इसको अभी समझ गए ना तो फिर कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। और अगर आपने इसको यहाँ पे नहीं से प्रॉपर समझा तो आप बार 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 इस चीज़ में कंफ्यूज करते रहोगे। तो जैसे एक Triangle का हमने देखा ना, इसी तरह से आपका पेरीमीटर का भी होता है। क्लियर है? तो पेरीमीटर में क्या होता है कि जो जो Triangle का पेरीमीटर का जो रेशियो होता है ना, वही क्या होता है, उनके साइड के रेशियो के बराबर होता है। क्लियर है? अच्छा, एक छोटी सी और चीज़ देखो, जैसे अगर रेशियो ऑफ साइड का स्क्वायर रेशियो ऑफ एरिया के बराबर होता है, तो अगर हम रेशियो ऑफ एरिया का इसके साइड का स्क्वायर कर रहे हैं ना, तो यह इसके लिए भी ट्रू होगा। जैसे जो अभी हमने ऊपर समझा कि हम रेशियो ऑफ एरिया अगर हमको लिखना होगा तो हम कह सकते हैं कि उसके एल्टीट्यूड का स्क्वायर के रेशियो के बराबर होगा, उसके मीडियन के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होगा, उसके एंगल बाइसेक्टर के स्क्वायर के बराबर होगा, उसके इन रेडाई होगा, सरकम रेडाई होगा। ठीक है, और देखो एक और इसमें ऐड कर लो, पेरीमीटर भी बराबर होता है। पेरीमीटर भी क्या होता है, इनके साइड के रेशियो के स्क्वायर के बराबर होता है, सॉरी साइड के रेशियो के बराबर होता है। रेशियो ऑफ साइड जो होता है वह रेशियो ऑफ पेरीमीटर के बराबर होता है। ठीक है, क्लियर है? तो यानी आप कह सकते हो, अच्छा देखो यह देखो, जैसे अगर मान लेते हैं Triangle ए बी सी का साइड्स ए बी सी और पी क्यू आर के पी क्यू आर हैं, तो कहोगे आप कि A B A plus B plus C अपान में B P plus Q plus R बराबर होगा किसके, A B by P R, B C by R Q, C A by Q R. अगर मान लो इस तरह से यह Triangle कॉन्ग्रुएंट होगा, तो अगर साइड बराबर होंगे तो चूंकि साइड किसके बराबर होगा, एल्टीट्यूड के, मीडियंस के, एंगल बाइसेक्टर के, इनरेडाई के, सरकम रेडाई, पेरीमीटर। तो यानी जहाँ पे आप साइड लिख सकते हो वहाँ पे इन सारी चीज़ों को लिख सकते हो। बस अंतर कहाँ पे आ जाता है, जहाँ रेशियो आ जाता है, एरिया आ जाता है। तो एरिया में क्या होता है, हमको पता है कि टू, ये इसमें क्या होता है, टू डायमेंशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, हमारा स्क्वायर में होता है। ठीक है, हमेशा ध्यान रखना। तो यहाँ पे साइड का क्या हो जाता है, स्क्वायर हो जाता है। क्लियर है? तो अगर साइड का स्क्वायर होता है, अगर साइड हमको नहीं दिया, पेरीमीटर दिया, तो हमको पता पेरीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा, सरकम रेडाई का स्क्वायर हो जाएगा, इन रेडाई हो जाएगा, angle bisector, median, altitude, height, कुछ भी दिया हो। ठीक है, तो तीसरा रहने दे, यही पेरीमीटर ही, तो पेरीमीटर को भी हम इसमें इंक्लूड करके ख़त्म कर देते हैं। आगे देखते हैं, एक बड़ा फेमस केस होता है right angle triagnle का, कि right angle triagnle में अगर हम राइट एंगल से सामने वाले हाइपोटेनिस पे अगर हम एक परपेंडिकुलर ड्रा कर देते हैं तो उसमें ज़रा देखते हैं Similarity. और यह केस क्योंकि इसको हम अलग से इसलिए समझ रहे हैं कि यह केस बड़ा कॉमन है, बार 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 हमारे सामने आता है, तो क्यों ना इसको हम पहले से ही समझ लें और इसको याद कर लें।
आप एक चीज़ समझिए कि जो भी बुकें हैं एसएससी के लिए लिखी जाती हैं या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के लिए, देखो जो थ्योरम था ना, जो रूल था वो ख़त्म हो चुका है। अब जो चीज़ें हम सीख रहे हैं ना वह उसका एप्लीकेशन है। तो चूँकि हमारे सामने जो एग्ज़ाम हो रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्ज़ाम हो रहे हैं, उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि वे दस साल, पंद्रह साल, बीस, पच्चीस साल से एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो उसमें एक पैटर्न होता है कि क्वेश्चन इस पैटर्न से पूछे जाते हैं। तो टीचर क्या करता है, धीरे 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 एक एक सर्टेन टाइम के बाद वह एक पैटर्न पता चल जाता है कि अच्छा इस पैटर्न पूछा जा रहा है, इसमें बार बार पूछा जा रहा है। तो वह क्या कर देते हैं ना कि आपके लिए बिल्कुल सिंप्लीफाइड करके दे देते हैं कि आप यही पढ़ो और यही एग्जाम दे के चले आओ, ठीक है। जैसे मान लो अगर आपको एग्जाम ना देना हो तो आपको क्वांटिटिव ये सब पता ही नहीं कि कोई ऐसा एग्जाम होता है, तो इतनी सारी चीज़ें आपको पढ़ना ही नहीं पड़ेगा। तो आप केवल समझोगे कॉन्सेप्ट, उसके बाद खुद से आप डिराइव करोगे। क्लियर है? तो इसलिए कभी आप देखते हो कि जैसे आईआईटी वगैरह के एग्जाम जो होते हैं या आप एकेडमिक लेवल में इंटर वगैरह में पढ़ते होंगे तो वहाँ पे बस केवल थ्योरम पढ़ के छोड़ देते थे। वहाँ पे बिल्कुल टेलर मेड, यानी हम हम अपने तरह से कस्टमाइज कोई फार्मूला नहीं निकालते कि इसको हम याद कर लें एग्जाम के दृष्टि, क्योंकि वहाँ पे दायरा बहुत बड़ा, क्योंकि वहाँ पे प्रूव करने के लिए आता था आपको। यहाँ पे ऐसा कोई प्रूव करने के लिए नहीं आता और हमको पता है यहाँ पे क्वेश्चन काफ़ी तेज़ करने हैं, विद इन टाइम में, टाइम हमारे पास बहुत कम है और वैरायटी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए क्या करते हैं हम अपनी सुविधा के लिए बहुत सारे फार्मूले पहले से रट लेते हैं, ठीक है। यानी बहुत सारे केस जो हैं उसको हम याद कर लेते हैं। जैसे उसी में से यह है एक केस हम जो पढ़ने जा रहे हैं कि मान लो हमको एक Triangle दिया है कि कुछ मान लो इस प्रकार से हमको दे रखा है, तो ये आपको एक Triangle दिया है ए बी सी, और यह Triangle क्या है, बी पे हाइपोटेनियस परपेंड right angle triagnle है, ठीक है। तो जो अभी हमने सीखा ना ऊपर Similarity, इसी Similarity का उपयोग करके एक right angle triagnle में कुछ स्पेशल केस बनता है उसको सीख लेते हैं। और अगर हम इस बी से, इस right angle triagnle से, ठीक है, इस पर हाइपोटेनियस पे एक परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, तो कुछ चीज़ें देखो जो हमको काम की चीज़ें हैं उसको सीख लेते हैं। यहाँ से हमको कुछ चीज़ें मिलती हैं। पहला, पहली चीज़ आती है कि बी डी बराबर क्या होता है, बी डी बराबर होता है, आप कहोगे A B into B C divided by A C, ठीक है। जो बी डी होता है वह इस साइड, इस इन दोनों साइड के सम का, सॉरी मल्टीप्लिकेशन का, मल्टीप्लाई का, यानी इनका जो दोनों का गुणनखंड होता है या प्रोडक्ट होता है, उसको अगर हम ए सी से, हाइपोटेनियस से डिवाइड कर देंगे तो हमको बी डी मिल जाएगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ होता है कि ए डी बराबर होता है ए बी का होल स्क्वायर अपान में ए सी, ठीक। तीसरी चीज़, अभी बस लिख लो, अभी हम सारी चीज़ें हम प्रूव करेंगे, ठीक है। अभी के लिए सारी चीज़ों को नोट डाउन कर लो। सी डी बराबर होगा बी सी का होल स्क्वायर अपान में ए सी, ठीक है, बी सी का होल स्क्वायर अपान में ए सी। और फोर्थ देखते हैं, यह होता है कि वन बाई, या इसको हम ऐसा करते हैं यहीं पे लिख देते हैं, फोर्थ देख लेते हैं, फोर्थ होगा कि बी डी वन अपान में बी डी का होल स्क्वायर वन अपान में बी डी का होल स्क्वायर बराबर में क्या होगा, वन बाई ए बी का whole square plus plus one upon में बी सी का होल स्क्वायर, वन अपान में बी सी का होल स्क्वायर। यह चार फार्मूला बनता है, यानी इसको डिराइव कर जब Similarity हम लगाएंगे तो यह चार हमको समझ लो फार्मूले बनते हैं, इनको हमको हमेशा याद होना चाहिए, याद कर लेना चाहिए, क्योंकि इनका डायरेक्ट क्वेश्चन में एप्लीकेशन होता है। जब कोई एक बड़ा सा क्वेश्चन, जैसे मान लो आप कोई क्वेश्चन सर्कल का कर रहे हो, वहाँ पे कुछ ऐसा केस बन जाता है कि यह एक right angle triagnle बन रहा है और कुछ हमको साइड दिया कुछ साइड नहीं दिया, तो वहाँ पे क्या करोगे, अब वहाँ पे डिराइव नहीं करना है, ठीक है। अगर हमको मान लो यह साइड निकल जाए उसके बाद भी हमको कुछ एप्लीकेशन अभी करना है, ठीक है, क्वेश्चन अभी फर्दर और सॉल्व करना है, तो अगर ये आपको याद होगा ना तो डायरेक्ट आप बोलोगे अच्छा ये साइड यह होगा, तो फिर जो इसके आगे का जो दो तीन प्रोसेस होगा वो करके आप आंसर के पास पहुंच जाओगे। और अगर आप यहीं पे उलझ गए, इसी साइड को निकालने में उलझ गए और ये आपको याद नहीं है ना, तो यह क्वेश्चन फिर आपको क्या होगा कि आप विद इन टाइम इस क्वेश्चन को कर नहीं पाओगे। क्लियर है? तो इसलिए यह एक छोटी सी चीज़ है, यह जो हमको बिट बिटवीन द क्वेश्चन, समझ रहे हो, इन बिटवीन द क्वेश्चन में हमको इसको अप्लाई करना होता है। जब हम कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं उसी समय कुछ ऐसा आता है कि जहाँ पे हमको साइड निकालना होता है और वह एक right angle triagnle बन रहा होता है, तो वहाँ पे हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। अब देखो यह सारी चीज़ें कैसे कैसे आई, अब इसको एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहले यह बताओ कि अगर Triangle ए बी सी की बात करते हैं और Triangle मान लो ए डी बी की बात कर लेते हैं, तो क्या यह सिमिलर है? सबसे पहली चीज़ आपको यह पता करने आनी चाहिए। तो दे, देखो देखो इसको करने का सबसे तरीका है कि हम बोल रहे हैं कि आपको एंगल पकड़ना है, तो यह 90 डिग्री हो गया Triangle ए बी सी में। Triangle ए बी सी में हमने देखा कि एंगल बी हमारा 90 डिग्री हो गया, और Triangle Triangle ए डी सी की बात करें हम, ए डी बी की, अभी यह नहीं पता कि यह इसके सिमिलर है इसके, अभी तो हम बस एक लिख रहे हैं डायरेक्ट। तो जो एंगल बी हो गया वो आप देख रहे हो एंगल डी के बराबर होगा, क्यों? क्योंकि एंगल डी भी क्या हो गया, 90 डिग्री हो गया। अच्छा, एक एंगल बराबर हो गया। अच्छा बताओ, यहाँ पे ए बी सी में जो एंगल ए होगा वही एंगल यहाँ पे भी ए होगा इस ए डी बी में, यानी ए बराबर ए है, दो एंगल बराबर होंगे। तो जब दो एंगल बराबर होंगे तो डेफिनेटली तीसरा एंगल बराबर हो जाएगा। यानी अगर हम कहें कि यह एंगल अगर अल्फा होगा या इस बड़े वाले में एंगल या सी जो अल्फा होगा, तो यह वाला बचा हुआ एंगल क्या होगा, यह भी अल्फा होगा। क्लियर है? तो अब आप बोल सकते हो कि जो Triangle ए बी सी वह सिमिलर होगा Triangle A D D B की जगह पे डी होगा, और, और यह जो यहाँ पे बी है ना, ठीक है, यह एंगल किसके बराबर होगा, सी के, तो यह हो जाएगा हमारा बी। क्लियर है? इसमें जो ए डी बी इस तरह से बन रहा है यह अल्फा हो गया, तो यह इसके सिमिलर होगा, पहली चीज, ठीक है, यह पहली चीज आ गई।
ठीक है, इसको समझ लीजिए कि यह जो Triangle आया हमको क्या हो गया, सिमिलर हो गया। अब दूसरा देखो, अब जरा सा हम बात करते हैं कि क्या यह Triangle बी डी सी के भी सिमिलर है, यानी हम Triangle बी डी सी में जरा हम चर्चा करना चाहते हैं कि क्या यह इसके बराबर होगा। तो बताओ, अगर ए बी सी हम बड़े वाले Triangle से चर्चा कर रहे हैं कि ए बी सी की हम चर्चा करें तो देखो इसमें भी Triangle Triangle सी है और बड़े वाले में भी Triangle सी है। ठीक है, हम Triangle ए बी सी और बी डी सी में चर्चा कर रहे हैं। अच्छा, इसमें एंगल बी हमारा परपेंड, इसमें सॉरी छोटे वाले में एंगल डी परपेंडिकुलर है और बड़े वाले में क्या होगा, एंगल बी परपेंडिकुलर होगा। तो डेफिनेटली जो यानी सी सी बराबर डी डी बराबर है, तो जो एक एंगल बच रहा होगा क्या होगा, बराबर होगा। तो मान लो अगर इसमें इस कंडीशन में अगर मान लो यह ए बीटा है तो यह यह वाला एंगल कितना होगा, यह बीटा हो जाएगा। तो आप कह सकते हो कि Triangle ए बी सी किसके सिमिलर होगा, ध्यान से बताना। यहाँ पे देखो ए की जगह वाला यहाँ पे बी आ गया है, यहाँ पे बी लिखना। और देखो इसमें जो बी है 90 डिग्री, इसमें बी की कौन सा 90 डिग्री होगा, यह वाला एंगल हो गया डी, और सी तो दोनों में कॉमन हो गया। तो देख रहे हो, यही मैं बात बोल रहा था बार बार कि आपको यह क्रम लिखना आना चाहिए। और अगर आप एंगल पकड़ के करते हो तो क्वेश्चन बिल्कुल विद इन सेकंड में होगा और कभी भी कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। अगर इसी को आप साइड से समझते हो तो आप देखना कि आपको काफ़ी तकलीफ होती होगी और यह आपको बहुत कन्फ्यूजन टॉपिक लगता होगा। तो यह हो गया हमारा पहला, ठीक है, इसको हम एक दे देते बोल देते हैं, इसका दो। अब अब बात कर लेते हैं कि ज़रा इन दोनों को आपस में देख लेते हैं कि ए बी डी और बी डी सी की बात कर लेते हैं। किसकी किसकी की बात कर लेते हैं कि हम ए बी डी की बात कर लेते हैं और Triangle triangle B D C की बात कर लेते हैं, क्या यह आपस में सिमिलर है? तो देखो ध्यान से, इसमें जो डी है यह 90 डिग्री है, यहाँ पे भी डी 90 डिग्री है, डी दोनों में है, आपने बोला डी दोनों में है, क्लियर है। अच्छा, अब आपने एक चीज़ और देखा कि यहाँ पे अगर आप इस तरह से भी देख सकते हो चाहो तो एक साइड भी इक्वल कर सकते हो क्योंकि बी डी इसमें दोनों में कॉमन है, या खैर अभी एंगल ही हम देखते हैं, पकड़ते हैं केवल, ठीक है। देखो अगला देखो, यहाँ पे यह वाला जो एंगल है यानी बी वाला, यह अल्फा है, क्लियर है, और यहाँ पे सी वाला अल्फा है। तो आप कह सकते हो ए बी डी में जो एंगल बी है ना, वह बी डी सी वाले में एंगल सी है और कोई एंगल बराबर है और एंगल डी बराबर है। उसी तरह देखो जो इसमें यह सी है ना, या इस, इस तरह से लिखने से थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा होगा, इसको हम ऐसे लिख देते हैं कि जो यह हमारा एंगल एंगल ए बी डी है वह किसके बराबर है, वह एंगल डी सी बी के बराबर है। उसी तरह देखो जो एंगल एंगल जो हमारा, अब इस बीटा की बात करते हैं तो देखो जो एंगल सी बी डी बराबर है, जो एंगल सी बी डी है वह किसके बराबर है, वह एंगल हम कह सकते हैं बी ए डी के बराबर है, बीटा बीटा वाला एंगल बी ए डी के बराबर, और यह कितना है, बीटा है, और यह कितना अल्फा है, ठीक है। तो हमने देखा कि तीनों एंगल क्या हो गए, तीनों एंगल बराबर होंगे। तो हम कह सकते हैं कि अब देखो इसको लिखने के लिए, लिखने में देखो आपको हमेशा सावधानी बरतनी है। अब लिखते वक्त ज़रा ध्यान से लिखो, देखो क्या हो जाएगा। आप कहोगे कि होगा हमारा Triangle, अगर हम पहले मान बात करते हैं ए बी डी की, तो ए बी डी, ठीक है, किसके सिमिलर होगा, तो यहाँ पे जो एंगल ए है वह किसके बराबर है, यहाँ पे देखो यह जो एंगल बीटा वाला है यहाँ पे कौन सा है, बी वाला है, सी बी डी के बराबर है, इसको हमने बी लिख लिया। अच्छा, इसमें जो बी है ए बी डी वाले में जो बी है यह कितना अल्फ़ा, और अल्फ़ा यहाँ पे कौन सा है, सी है, तो सी के बराबर होगा, और डी डी तो दोनों में कॉमन हो गया, तो डी बराबर हो गया। तो क्या हो गया, ये अभी तीनों बराबर हो गए, यानी ये अभी क्या हो गया, सिमिलर हो गया। तो इनको अगर मैं अब समराइज करके आपको एक, एक जगह पे लिख दूँ तो इनको आप बिल्कुल इस तरह से कंठस्थ याद कर लीजिए, ठीक है। और एक चीज़ थोड़ा सा देखो, यहाँ पे हमने क्या ना, जैसे डी लिखा ना, बी पहले बी लिया फिर डी लिया है, आप इसको चाहो तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको इस क्रम में भी लिख सकते हो, जैसे ए डी बी के क्रम में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो। जैसे देखो ये जो हमने तीसरा लिखा है ना, लास्ट वाला, ठीक है, ये लास्ट वाला दिखा लिखा है, हम चाहते हैं कि इसके क्रम में लिखें ताकि हम तीनों को एक फॉर्म एक जगह पे लिख लें, हम लिखना चाहते हैं। तो देखो कैसे होगा, हम ए बी इस तरह से ए डी बी के फॉर्म में लिखना चाहते हैं, तो देखो ए डी बी लिख दें, Triangle ए डी बी यह किसके बराबर होगा, यहाँ पे एंगल ए जो है, ठीक है, एंगल ए यानी बीटा जो वाला है, यह बी और कौन सा ए बराबर है, तो ए डी बी में तो यह एंगल ए की जगह पे क्या आएगा, एंगल बी आएगा, ठीक है, यह बी इसमें बीटा जो है ए डी बी वाले में जो यह बीटा एंगल है, इसमें कौन सा बीटा बी है, तो यहाँ पे बी लिख लो। डी डी दोनों में कॉमन 90 डिग्री और बचा यहाँ पे बी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ पे यह सी अल्फा है तो यहाँ पे बी कितना है, अल्फा है। क्लियर है, तो यह हो गया हमारा तीसरा। अब ऐसा हमने क्यों लिखा, यह भी अभी हम आपको बता दे रहे हैं कि हम चाहते थे कि तीनों को, तीनों को एक फॉर्म में लिख दें। देखो यहाँ पे देख रहे होगे आप कि ए बी सी जो है वह ए डी बी के बराबर है और A B C B D C के बराबर है और A D B, A D B, B D C, B D C आपस में सिमिलर है, तो आप कह सकते हो कि तीनों Triangle सिमिलर होंगे। तो इनको हम एक लाइन, एक भाषा, एक जगह पे लिख देते हैं और इसको बिल्कुल इसी फॉर्म में आप याद कर लो कि triangle A B C similar to triangle A D B similar to triangle B D C. ठीक है, क्या समझ में आया कि यह तीनों Triangle, यहाँ पे जो तीन Triangle बन रहे हैं, एक बड़ा वाला, दो छोटे वाले, यह खुद आपस में क्या है, सिमिलर है। लेकिन Similarity, सिमिलर किस फॉर्म में, किस आर्डर में, यह आपको आर्डर मेंटेन करना चाहिए। अब रैंडम ऐसा नहीं बोलोगे कि आप कि ए बी सी सिमिलर है ए बी डी के, नहीं, तब तो गलत हो जाएगा। या वह सिमिलर है बी सी डी के, गलत हो जाएगा, डी सी बी के, ठीक है, आर्डर हमेशा मेंटेन करना है।
तो अगर हम इन सारी चीज़ों को मिटा दें या ठीक है रहने देते हैं, इसको आप बिल्कुल नोट डाउन कर लीजिए, यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? और अगर हमने इसी के थ्रू अगर हम आपको बता दिए होते, इसी इसी में अगर हमने चर्चा करते करते, तो चलो ठीक है, अब नीचे देख लेते हैं। जब हमको इतनी सारी चीज़ें पता चलेंगी तो अब एक एक करके हम प्रूव कर लेते हैं। क्लियर है? क्योंकि अभी शुरुआत है, प्रूव करना बता दे रहे हैं, समझ लो यह क्या हो गया, इस प्रूफ के थ्रू हम कम से कम चार क्वेश्चन सीख जाएंगे, समझ रहे हो? ये हमारे चार प्रॉपर क्वेश्चन बनेंगे। तो देखते हैं कि पहला देखते हैं, इसी को हम ऐसा करते हैं, इस Triangle को यहाँ पे लगा लेते हैं। तो एक सेकंड रुक जाइएगा, ठीक है। अब देखो समझते हैं कि हमको क्या क्या प्रूव करना है उसके बारे में सीखते हैं एक एक करके। तो इतना चीज़ तो अभी हमको पता हो गया, यह फिगर हमने यहाँ पे लगा लिया, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखो अगर हम इसको लिख भी दें तो देखो पहले अगर देखते हैं कि अगर हमको पता चल गया यह Triangle इक्वल है, या देखो पहले हमको लाना क्या है यह सीख लेते हैं। जैसे पहला बी डी बराबर ए बी अपान में A B into B C by A C, ठीक है। इसको हमको प्रूव करना है। क्या है कि यह हमको बताना है कि ए डी बराबर में हमको पहला लाना है। देखो पहला हमको बताना है कि ये बताइए आप, एक सेकंड रुकिएगा, पहला बताना है हमको कि बी डी बराबर में बी डी बराबर में A B into B C by A C, ठीक है, बी सी बाई ए सी। ये बताना बहुत ही आसान है। देखो दोनों दो Triangle बन रहे हैं, एक Triangle ए बी डी है, एक बनेगा बी डी सी, ठीक है, एक ए डी बी है, दूसरा बी डी सी है। तो हमको पता है कि देखो इसमें क्या होगा कि दोनों Triangle जो हो गए हैं, ठीक है। तो अगर हम आपसे कहें कि Triangle ए बी सी का एरिया बताओ क्या होगा, area of triangle A B C का क्या होगा एरिया बताओ, तो आप कहोगे यह होता है कि half one by two into base, base कितना है B C into height, height कितना है ए बी। लेकिन मैं कहूँगा कि आप दूसरा तरीका लगा सकते हो, वन बाई हाफ, यहाँ पे हाइट इसको ले लो, बी डी को ले लो और बेस ए सी को ले लो, तो ये कितना हो जाएगा B C into A C, sorry B D into A C हो जाएगा, बी डी इंटू ए सी हो जाएगा, हाफ से हाफ कट जाएगा। तो ज़रा यहाँ से बी डी लिख लो, कितना मिल जाएगा आपको, बी डी बराबर हो जाएगा, आप कहोगे कि A B into B C divided by कितना हो जाएगा, ए सी आ जाएगा। क्लियर है? या डायरेक्ट आ गया। इसी चीज़ को हम डायरेक्ट लिख देते हैं कि बी डी बराबर कितना हो गया, बी डी बराबर हो गया ए बी, इन दोनों साइड का प्रोडक्ट और इस डिवाइडेड बाई ए सी। ये सबसे आसान है और सबसे पहला तरीका है, सबसे पहला फार्मूला हो गया। तो अब इसको क्या है ना कि हम बार बार लिखेंगे नहीं, अब इसको यहाँ से डायरेक्ट याद होना चाहिए। जैसे आपने देखा कि इनको दोनों को गुणा करके इसे डिवाइड कर देंगे। क्लियर है? अब दूसरा फार्मूला देख लेते हैं, हमको प्रूव करना क्या है। देखो दूसरा जो हमको प्रूव करना हुआ है वह है कि ए डी बराबर में, ए डी बराबर में क्या है, ए बी का whole square divide by A C, ठीक है। देखो इसको बड़े आसानी से प्रूव कर सकते हो आप चाहो तो। क्या करेंगे देखो, एक सेकंड रुक जाना। देखो दूसरा जो हमको प्रूव करना है ना, हम इसको देखो दो Triangle देख लेते हैं। एक Triangle आपका ए बी सी और यह किसके सिमिलर है, यह किसके सिमिलर है, यह आपके ए डी बी के सिमिलर है। क्लियर है। अब जरा इसको Similarity से यूज, Similarity यूज करो तो Similarity में होता है कि करस्पॉन्डिंग साइड क्या होनी चाहिए, वह वह इक्वल होगा। तो देखो अगर हम बड़े वाले Triangle की बात करें तो बड़े वाले Triangle में बात करते हैं, या पहले हम बात कर लेते हैं छोटे वाले Triangle या बड़े वाले Triangle का ही देख लेते हैं। तो इसमें अगर हम देखेंगे, ठीक है, इसमें अल्फा के सामने वाला कौन सा साइड होगा, ये साइड होगी ए बी, ये साइड कौन सी होगी ए बी। जरा बताओ इसमें अल्फा वाली, अल्फा के सामने कौन सी साइड होगी, ये होगी आपकी ए डी। बराबर में बड़े वाले में देखो 90 डिग्री के सामने कौन सा साइड है, ए सी, और छोटे वाले में 90 डिग्री के सामने देखो कौन सा साइड है, 90 डिग्री के सामने कौन सा है, ए बी है, ए बी हो गया यह। तो यहाँ से आपको क्या मिला, यहाँ से आपको हो गया कि ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी, ए बी का, ए बी का होल स्क्वायर, ठीक है, बराबर में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा ए डी, ए बी का whole square divide by A D लिख दो, या आप ऐसा करो ना, एक सेकंड, इसको आप, इसको आप लिख सकते हो कि ए डी का, ए बी का होल स्क्वायर बराबर हो गया कितना बताओ, ए, ए सी इंटू में ए डी, ठीक है। मोस्टली आपको फार्मूला इसी तरह लिखा मिला मिलता होगा, और अगर आप चाहो तो इस तरह से फार्मूले में लिखना चाहो, ए डी के फॉर्म में लिखना चाहो तो क्या करोगे आप, बस ए डी ए सी को यहाँ से डिवाइड कर दोगे। क्लियर है। तो ए बी का होल स्क्वायर बराबर हमको मिल गया कितना, ए बी का होल स्क्वायर बराबर मिल जाएगा, या ऐसे कर लो कि अगर हमको ए डी चाहिए तो ए डी का होल स्क्वायर बराबर होता है ए बी का होल स्क्वायर अपान में ए सी। क्लियर है। ये हो गया आपका दूसरा फार्मूला, प्रूफ हो गया। आसान है केवल अगर हमको Similarity पता है तो ये सारे चीज़ तो हम चुटकियों में कर सकते हैं। अब तीसरा देखते हैं, तीसरा हमने क्या बताया आपको, एक सेकंड इस फिगर को हम कर लेते हैं कॉपी और इसको हम कर देते हैं यहाँ पे पेस्ट। ये क्या हो रहा है, ठीक है, अब सही है। और जो तीसरा फार्मूला था देखो, तीसरा हमने बोला था कि वह क्या था, वह था सी डी बराबर में, सी डी बराबर में आपका क्या था, बी सी का होल स्क्वायर अपान में ए सी, ठीक है। सी डी बराबर में क्या था, बी सी का होल स्क्वायर बराबर ए डी। तो देखो सिमिलरली जैसे हमने बड़े वाले को लिया था, फिर एक ए बी डी को लिया था, अब यहाँ पे आप क्या करना है, ए बी सी को ले लेना और बी डी सी वाले को ले लेना, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क है, बिल्कुल आसान है, आप कर सकते हो।
कि जैसे हमने एक बार बड़ा वाला लिया, फिर छोटे वाले ऊपर वाले को लिया, इस दिन अब छोटे बड़े वाले को लेना, फिर नीचे वाले को ले लेना, क्लियर है। तो आप ऐसे याद कर लेना इसको कि ए डी चाहिए तो आप ए बी का होल स्क्वायर करोगे, बी सी से ए सी से डिवाइड करोगे, सी डी चाहिए तो बी सी का होल स्क्वायर करोगे और ए सी से डिवाइड करोगे, क्लियर है। और एक और देखते हैं जो आखिरी हमारा फोर्थ था वह क्या था, या यहीं पे देख लेते हैं। फोर्थ जो हम हमने दिया था वो आपको वह था कि वन बाई बी डी का होल स्क्वायर बराबर में वन अपान में ए बी का whole square plus one upon में बी सी का होल स्क्वायर है, ठीक है। तो देखो इसको भी प्रूव करना बहुत ही आसान है। जो हमने सबसे पहली चीज़ सीखी थी कि हमने पूछा, आपको बताया था कि बी डी क्या होता है, बी डी बराबर होता है आपका A B into B C divided by कितना, ए सी, ठीक है। आप अगर इस तरह से फॉर्म में आपको याद करना दिक्कत हो रहा है तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो, इनका इनका सम मल्टीप्लिकेशन और बी डी और ए सी का मल्टीप्लिकेशन। या आपको एक बार ये समझ में आ गया कि ये बेसिकली हम एरिया इक्वल करके निकालते हैं तो आप भूल के भी नहीं भूलना भूलोगे, यानी ये आपको हमेशा के लिए याद रहेगा, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से देखो लिखें बी डी इंटू ए सी और यह कितना होगा, इसको लिखते हैं बी सी, ठीक है, प्लस सॉरी इंटू इंटू ये कितना होगा, ये हो जाएगा हमारा ए बी, क्लियर है। अब देखो इस ए सी की जगह पे आप क्या पुट कर सकते हो पाइथागोरस थ्योरम से, ए बी का whole square plus B C का होल स्क्वायर अंडर रूट में, तो जरा इसको पुट कर दो, बी डी बराबर हो जाएगा रूट में ए बी का whole square plus B C का होल स्क्वायर बराबर में B C into A B. जरा दोनों साइड क्या करो आप, स्क्वायर कर लो। देखो इसको देखने के बाद आपके दिमाग में यह आना चाहिए कि यह बेसिकली हमको इस प्रकार से कुछ आंसर हमारा आएगा, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लिया हमने और इसको इधर लेते आए तो यह क्या हो जाएगा, ए बी का whole square into B C का होल स्क्वायर बराबर में वन बाई कितना हो जाएगा, बी डी का होल स्क्वायर हो जाएगा। इसको अभी अगर आप सिंप्लीफाई करना चाहो तो आपको यही फॉर्म मिलेगा। देखो अगर आपने दोनों तरफ स्क्वायर कर लिया तो ये कितना हो जाएगा, B D square into A B square plus B D square into B C square equals to B C square into A B square. अब जरा इसको सिंप्लीफाई करके देखो ये कितना हो गया, A B square into B C square बराबर B D square B C square plus B B B D square plus A B square. या आप यहाँ से इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो चाहो तो क्या होगा, देखो यहाँ से हम इसको कर सकते थे कि यहाँ से हम क्या कर सकते थे कि हमने जो इसमें मल्टीप्लिकेशन किया ना, इसको मतलब मैंने इसको रिवर्स प्रूव कर दिया, ठीक है। अगर हम यहाँ से इसको यहाँ पे लाते हैं, इन सारी चीज़ों को मिटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं कि हम इसको इसको लाते हैं यहाँ से, ठीक है। तो देखो बी डी दोनों तरफ स्क्वायर कर लो तो यह हो जाएगा कितना, दोनों तरफ स्क्वायर कर लो, इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो, तो यह हो जाएगा A square plus B C square upon में नीचे आ गया B square B C square into A B square, और इसको इधर भेज दिया बी डी को, तो वन अपान में डी बी डी स्क्वायर। इसको सेपरेट कर लोगे तो ये कितना हो जाएगा, अगर अलग अलग भाग दे दोगे ए बी स्क्वायर अपान में B C square plus A B square into A B square plus B C square upon में B C square into A B square, तो एक बार ए बी कटेगा एक बार बी सी कटेगा, तो फाइनली यह क्या आ जाएगा आपको इस फॉर्म में आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो यह हो गया फोर्थ प्रूफ। तो बहुत ही आसान है, आपने देखा कि सारी चीज़ें कितनी आसानी से हमको पता चल गई। क्लियर है? तो यह हो गया प्रॉपर कुछ जो Similarity के प्रॉपर्टीज होते हैं उनको हमको आना चाहिए। ठीक है, और कुछ दो तीन प्रॉपर्टी हैं उनको भी समझ लो इसी के साथ में, फिर इसके बाद इस वीडियो को हम समाप्त किया जाए। अभी देखो Triangle में हमको बहुत कुछ सीखना है। ठीक है, Triangle ही समझ लो कि ज्योमेट्री में Triangle और सर्कल ही ये क्या है, बिल्कुल बेस है। क्वाड्रिलेटर में सच कोई आपको बहुत ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे बहुत थ्योरम नहीं है। जो थ्योरम सबसे ज़्यादा है वह आपको Triangle में, उसके बाद सर्कल में। अगर देखो Similarity अगर आपको कभी भी इस प्रकार से आपको दो सेप दो पैरेलल लाइंस दे रखा है और इनके बीच में कोई Triangle बनता है, मान लो कोई Triangle इस प्रकार से है, ठीक है, कि यह हमारे दो पैरेलल लाइंस हैं, ठीक है, इनको मान लो ए बी और यह सी डी हमारी दो पैरेलल लाइंस हैं गिवन है, और यह दो ट्रांसवर्सल लाइन इस तरह से इंटरसेक्ट करके दो Triangle बनाते हैं ना, तो ये ऑलवेज ऑलवेज क्या होंगे, सिमिलर होंगे। आप इसको प्रूव कर सकते हो कि देखो यह क्या हो गया, ये हमारे अल्टरनेट एंगल यह क्या होंगे, ठीक है, यह इक्वल होंगे, इसी तरह यह एंगल इसके बराबर होगा और यह वर्टिकली अपोजिट एंगल यह इसके बराबर होगा, या दो एंगल बराबर हो जाएंगे तो ये हमेशा क्या होगा, सिमिलर होगा। तो अगर हम मान लो इसको नाम देते हैं ए बी, ए बी इसको क्या दिया बोला जाए, मान लो इसको ओ बोल देते हैं, ये सी और डी हो गया, तो आप कहोगे कि triangle A O B always similar to, अब देखो यह एंगल अगर अल्फा होगा तो यह अल्फा होगा, यह बीटा होगा तो यह बीटा होगा, तो आप कहोगे यह बराबर होगा Triangle डी ओ बी के, ठीक है, यह ऑलवेज सिमिलर होंगे इस प्रकार से अगर हमको दे रखा है, तो इसमें हमको चेक नहीं करना है। दूसरा देखो आगे देखते हैं कि कुछ और चीज़ें, जैसे अगर हमको दिया है, हमको दे रखा है कि कोई दो एक Triangle दे रखा है, इसको अभी आगे हम पढ़ेंगे भी कि यह Mid Point Theorem भी होता है एक, ठीक है। अगर एक Triangle हमारा मान लो दिया है कि ए बी सी है और इनके मिड पॉइंट को अगर हम ज्वाइन करें ना, दोनों के मिड पॉइंट के ए बी और ए सी के मिड पॉइंट को अगर आपस में ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है, कि इनके मिड पॉइंट को, एक सेकंड, इनके मिड पॉइंट को अगर हम ज्वाइन करते हैं और इनको मिड पॉइंट को ज्वाइन करने के बाद जो यह लाइन बनती, मान लो ये डी ई बन रही है, ये आपस में क्या डी ई और बी सी पैरेलल हो जाए ना, डी ई और बी सी पैरेलल हो जाए, तो आप कहोगे कि जो triangle, triangle A B C वह सिमिलर होगा triangle, triangle A B और सॉरी ए डी ई के। आप ये समझ सकते हो कैसे? देखो जब यह लाइन दोनों पैरेलल होंगी तो यह ट्रांसवर्सल लाइन हो गई, तो यह एंगल, यह एंगल बराबर होगा, हमने यह सीख लिया। उसी तरह यह एंगल बीटा है तो यह भी एंगल कितना होगा, बीटा होगा, और यह तो सब में कॉमन एंगल, दोनों में कॉमन एंगल है, तो आप कहोगे ए डी ई और ए बी सी क्या होंगे, सिमिलर होंगे। ठीक है, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इनको बस जानते रहो, क्योंकि अब इस तरह से अगर सिचुएशन आए तो यहाँ पे आपको Similarity नहीं चेक करना पड़े, आप चेक कर सकते हो बिल्कुल ओवरली, आप देख के बता सकते हो, लेकिन बिल्कुल ये आपका रिएक्शन टाइम तेज होना चाहिए। ऐसा दिखा कि आपके दिमाग में ये तुरंत आना चाहिए कि नहीं ये तो सिमिलर है, ठीक है, उसके आगे का क्वेश्चन करो। ठीक है, तो जब इतना हमने सीख लिया तो एक और थ्योरम सीख लेते हैं, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास में जाएंगे। तो इसी से मिलता जुलता है, देखो इस, ये तो हमने Similarity के लिए बताया, तो एक थ्योरम आप समझ लो, नोट कर लो इसको। थ्योरम होता हमारा Mid Point Theorem, क्लियर है, इसको लिख लेते हैं Mid Point Theorem. हेडिंग डाल लो कि Mid Point Theorem. देखो जितना जल्दी हम कॉन्सेप्ट वाला जो टॉपिक खत्म करेंगे ना उतना ही अच्छा होगा, ताकि हमको जानते हो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने को मिले। जितना ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे उतनी अच्छी हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। तो Mid Point Theorem क्या बोलता है हमको कि अगर हमको इस तरह से कोई Triangle दे रखा है, ठीक है, या एक, एक सेकेंड माफ़ करना थोड़ा सा, इससे भी पहले एक चीज़ समझ लेते हैं कि हम बीपीटी को समझ लेते हैं, Basic Proportionality Theorem, वहीं से यह डिराइव होता है मिड पॉइंट, तो उसको समझ जाओगे तो यह अपने आप समझ में आ जाएगा। ठीक है, एक क्रम से चलते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा। तुम्हारा क्या है, Basic Proportionality Theorem, ठीक है, इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, बीपीटी, Basic Proportionality Theorem, या इसको आप और नाम से पढ़ते होंगे कि थेल्स थ्योरम, थेल्स थ्योरम के नाम से भी इसको आप बुकों में देखते होंगे लिखा होता है। ठीक है, तो थेल्स थ्योरम हमसे क्या बोलता है कि अगर एक Triangle में, ठीक है, कोई लाइन पैरेलल हो और जो, जो कोई लाइन, जैसे मान लो हम कर रहे हैं कि एक लाइन, जैसे ये Triangle ए बी सी है, ठीक है, मान लेते हैं हम इस बी सी के पैरेलल कोई लाइंस हो और जो बचे हुए दो लाइंस को, तो कौन सा बच-, बचा हुआ दो लाइन है, एक ए बी होगा एक ए सी होगा, उनको इंटरसेक्ट करे, क्रॉस, कट, टच करता है, कट करता है, ठीक है, तो आप कहोगे कि जो ये जहाँ पे ये कट करता है यानी ए बी, जैसे मान लो यह लाइन हमारा डी और यह ई है, क्लियर है, या देखो इसको ऐसा समझ लो बस साधारण भाषा में कि कोई भी लाइन किसी भी Triangle की कोई भी लाइन अगर अदर दो साइड को, ठीक है, या इसके प्रपो या इसको इसके पैरेलल है, यानी बी सी के पैरेलल अगर डी कोई लाइन है और यह इन दोनों लाइन को क्या करती है, प्रोपोर्शनली कट करती है, ठीक है। अब इस प्रोपोर्शन का क्या मतलब होता है यह थोड़ा समझो कि जैसे अगर हम कहें, देखो जो मैं लिख रहा हूँ उसको नोट कर लेना, ठीक है। जैसे प्रोपोर्शन का मतलब होगा कि ए डी अपान में क्या हो गया, ए बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ए ई अपान में, ए ई अपान में कितना हो जाएगा, ए सी। और ये आप समझ पा रहे होगे कि ये ऐसा क्यों हो पा रहा है। जैसे अगर हम, हम हमने बोला कि ये दोनों Triangle अभी जस्ट इसके ऊपर हमने चर्चा किया था कि ये अगर यह, एक सेकंड, कि अगर यह Triangle, ठीक है, यह हो गया कितना ए सी, अगर यह Triangle देखो, अगर ये ए डी बी और ए बी सी की बात करें तो देखो यह सिमिलर हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यह दोनों क्या है, पैरेलल लाइन्स है। तो अगर यह अल्फा होगा तो यह अल्फा होगा, यह बीटा होगा तो यह बीटा होगा, और यह हमारा क्या होगा, जो ए है वह तो कॉमन है, तो इसीलिए हम कहेंगे कि यह प्रोपोर्शनल होगा। इसी तरह से आप बोल सकते हो कि देखो ए डी अपान में ए बी, ए ई अपान में ए सी, या आप कह सकते हो कि ए डी ए बी अपान में ए डी, ठीक है, तो ए सी अपान में क्या लिखोगे, ए ई लिखोगे, ठीक है। बेसिकली आप इसको रिवर्स कर रहे हो, या देखो एक बार बड़े वाले में ले रहे हो, फिर एक बार छोटे वाले Triangle का ले रहे हो। आगे देखो इसको पहला लिख लो, इसका दूसरा, मतलब कितने फॉर्म में हम लिख सकते हैं ये सारी चीज़ लिख सक-, लिख दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें कन्फ्यूजन होता है कि प्रोपोर्शनलिटी कौन कौन सा, कैसे हम किसको लेंगे किसको छोड़ेंगे, ठीक है। अगर हम ए बी बाई, अच्छा देखो अगर हम ए डी अपान में ए बी लिख रहे हैं, ए ई अपान में ए सी लिख रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि एक बार हम ये ए डी वाला ले रहे हैं, छोटा वाला Triangle ले रहे हैं, फिर एक बार हम बड़ा वाला Triangle ले रहे हैं। तो इसी तरह हम ए ई लिख रहे हैं, ई सी लिख रहे हैं, तो हम एक बार छोटा वाला Triangle डी लिख सकते हैं, ठीक है, इसके साइड, और बड़े वाले Triangle की साइड कितना होगा, बी सी, यह प्रोपोर्शनल होगा। लेकिन अब देखो जो मैं लिखने जा रहा हूँ कि मैं लिख रहा हूँ कि ए डी अपान में ए डी अपान में डी बी बराबर में ए ई अपान में ए ई अपान में ई सी बराबर में बराबर में डी ई अपान में बी सी। तो मैं बताओ मुझे कि क्या मैंने यह सही लिखा या गलत लिखा, ठीक है, सोच लो, समय ले लो कि क्या मैंने यह सही लिखा या गलत लिखा। अगर जितने लोगों को लग रहा है कि सही लिखा है सर, प्रोपोर्शनलिटी का मतलब हो गया कि प्रोपोर्शन हो गया साइड, तो यह गलत है, ठीक है। हमने वही बोला कि आपको कॉमन सेंस हमेशा रखना चाहिए आपको, ठीक है, बिल्कुल हमेशा कॉमन सेंस होना चाहिए हमारे दिमाग में। हमको पता है कि ऐसा क्यों हो पा रहा है, यह तो एक थ्योरम है, ठीक है, हमको पता है, लेकिन हमको पता है कि इसका जो मूल है यह थ्योरम निकल के कहाँ से आई, Similarity से। तो जरा यह बताओ कि एक Triangle ए डी बी होगा, एक Triangle ए बी सी होगा, और अगर हम ए डी की बात करते हैं तो ए बी की बात कर लेते हैं तो समझ में आ रहा है, लेकिन अब यहाँ पे हम इस साइड को केवल ले रहे हैं, ठीक है। जैसे अगर यह एक होगा, यह दो होगा, यह भी एक हुआ, यह दो हुआ, तो इनका साइड का रेशियो कितना वन इस टू टू हो जाएगा। लेकिन अगर इनको इनको ले रहे हैं ना तो ये इसको इसको हम नहीं ले सकते हैं, डी अपन में ई सी। क्लियर है? इसके इसके बारे में हमको जानकारी नहीं है। यह प्रोपोर्शन में होगा, सही है, यह डेफिनेट प्रोपोर्शन होगा, लेकिन तो फिर यह साइड प्रोपोर्शन होगा कि नहीं होगा, तो इसलिए इसके साथ में कभी मत लिखना, तो इसको आप नोट डाउन कर लो, ठीक है। बहुत से लोगों को मैंने देखा कि यहाँ पे गलती होती है, इसकी अंडरस्टैंडिंग नहीं उनको है क्लियर, ठीक है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान से समझ लीजिए। तो जैसे हमने बोला कि आप ए डी बराबर में डी भी ले सकते हो, ए ई अपान में ई सी लिख सकते हो, लेकिन डी बराबर में बी सी नहीं लिख सकते हो। क्लियर है? ठीक है। हाँ, लेकिन अगर आप इस तरह से लिखना चाहते हो, जैसे मान लो एक फोर्थ देख लेते हैं, फोर्थ से देख लेते हैं, तो जैसे आपने लिखा एक ए डी ले लिया और दूसरी साइड डी ले लिया, फिर एक बड़ा वाला Triangle ले लिया, मान लो ए बी ले लिया और यहाँ पे बी सी ले लिया, तो ये डेफिनेटली सही है, इसमें कोई कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप बेसिकली कर क्या रहे हो कि Triangle एक आप छोटा वाला ले रहे हो ए डी ई ले रहे हो, दूसरा Triangle कौन सा ले रहे हो, ए बी सी ले रहे हो, तो बस आप क्या कर रहे हो, Similarity अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसी चीज़ को अगर आप एक्सटेंड करके लिखना चाहो तो इस तरह से भी लिख सकते हो। कैसे, देखो आप लिख लो कि मान लो ए ले लो छोटा वाला, उसके बटे में क्या लिख सकते हो, ई डी ले लो, ई डी या डी डी जो भी कुछ करो, क्योंकि लेंथ है, लेंथ में कोई मैटर नहीं करेगा। अगला क्या कर सकते हो आप, ए ई अपान में ई डी लिए तो आपने ए सी अपान में क्या लिख सकते हो, बी सी लिख सकते हो या सी बी कुछ भी लिख लो। क्लियर है? यह बिल्कुल सही है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है लिखने में। तो ये छोटी सी चीज़ ये आपको हमेशा याद रखना है। तो अगर अब यह क्लियर हो गया तो जब हम आगे बात करने जा रहे हैं ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगा, क्लियर हो जाएगा। अगला जो है हमारा Mid Point Theorem क्या है, ठीक है, ये हमारा था Basic Proportionality या बी पी टी जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। अगला अगला है हमारा mid point theorem. Mid point theorem जरा इसको समझ लेते हैं कि यह क्या होता है Mid Point Theorem, ठीक है। तो Mid Point Theorem देखो हमसे क्या बोलता है कि अगर एक Triangle है, ठीक है, एक Triangle की दो साइड के मिड पॉइंट को अगर हम मीट कर देंगे तो ये तीसरी जो साइड होगी, ठीक है, जैसे मान लो ये साइड है, इसके दो पॉइंट को अगर हम मीट करते हैं, ठीक है, ये हमारा मान लो Triangle ए बी सी है और इनके दो पॉइंट को मीट करते हैं, यह लाइन डी और यह पॉइंट ई है, यह क्या करते हैं आपस में इसको बाइसेक्ट करते हैं, इक्वली बाइसेक्ट करते हैं, यह मिड पॉइंट है। तो यह लाइन जो डी ई होगी ना, जो डी ई होगा वह क्या होगा, वह होगा बी सी के पैरेलल होगा, तीसरी लाइन नॉन लाइन जो जो तीसरी लाइन है उसके पैरेलल होगा। तो इसको बोला जाता है Mid Point Theorem. सिंपल है कि अगर हमारा if ए डी बराबर में ए डी बराबर में D B and A E बराबर में ई सी दे रखा हो, तो देन आप कहोगे कि जो डी ई है वह बी सी के क्या होगा, पैरेलल होगा। और आपने यह समझ लिया ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। जब हमने बोला कि अगर यह लाइन इसके पैरेलल और दो लाइंस को डिवाइड करता है, जो हमारा थेल्स थ्योरम बोलता है, तो यह प्रपोर्शन में होते हैं। और चूंकि यह प्रपोर्शन में होंगे तो मान लेते हैं कि यह मान लो सपोज करो प्रपोर्शन वन इस टू टू का होता या वन इस टू टू का होता, ठीक है। अगर यह one is to two one is to two का होता तो अगर हम कह सकते हैं कि यह one is to one one is to two का एक प्रोपोर्शनलिटी होती है, अगर यह रेशियो के डी और बी सी पैरेलल होता। और यहाँ पे क्या हो जाता है कि अगर हमको यह पता चल जाए कि ये दोनों के मिड पॉइंट है, यानी प्रोपोर्शनलिटी जो इसमें वन इस टू टू का वन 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 का हो जाए, यानी अगर यह दोनों मिड पॉइंट है तो यह डेफिनेटली क्या होगा, यह डेफिनेटली लाइन क्या होंगे, पैरेलल होंगे, ठीक है। तो ये लाइन डेफिनेटली पैरेलल होंगे। यानी कभी भी अगर आपको कोई ट्रायंगल इस प्रकार से दिया जाए मान लो, और हमको पता चला कि मान लो यह मिड पॉइंट इसका, यह इसका मिड पॉइंट है, इसकी दोनों के मिड पॉइंट को अगर मीट कर देंगे तो यह हम कहेंगे कि ये दोनों क्या होंगे, पैरेलल होंगे। क्लियर है। अब थेल्स थ्योरम क्या बोलता है, हमको सिखाता है कि अगर हम एक इस लाइन के नॉन या इस लाइन की अगर एक पैरेलल लाइन ड्रा करते हैं और यह इन दोनों, इन दोनों लाइंस को इस तरह से कट करता है तो आप कहोगे कि यह इनको क्या है, प्रोपोर्शनैलिटी में डिवाइड करता है। तो अगर मान लो यह एक है या चार है तो यह भी एक और चार के रेशियो में होगा। क्लियर है। एब्सोल्यूट नंबर नहीं एक होगा या चार होगा, इनका जो रेशियो होगा वह क्या होगा, एक चार का रेशियो होगा। क्लियर है। तो यह हो गया Mid Point Theorem. क्लियर है। तो एक दो और मिड एक थ्योरम है उसको देख लेते हैं, ठीक है, इसी के साथ उसको भी कंप्लीट कर लेते हैं, या ठीक है रहने देते हैं, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो केवल इतना ही रखते हैं। अब देखो अगली क्लास में हम सीखेंगे कि कुछ और थ्योरम है, और अभी हमको देखो वहाँ पे बताना कुछ बाकी था कि इन सेंटर सर्कम सेंटर उनके बारे में हमको वहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी उसको बताना बाकी है, तो इन सारी चीज़ों को हम अगली क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।